तो हम परमेश्वर पिता को धन्यवाद देते हैं इन सारी आशीषों के लिए, इन सारी बातों के लिए। और लास्ट संडे यदि आप में से जितने भाई बहन जुड़े थे लास्ट संडे की मीटिंग में, तो एक बहुत अद्भुत प्रकाशन को जो प्रभु ने मुझे दिया भजन संहिता तेईस से, मैंने उसे आपके साथ बांटा था। भजन संहिता तेईस एक पद से लेकर के तीन पद तक हमने बहुत डिटेल में, बहुत गहराई में, वर्ड टू वर्ड एक एक लाइन को जो प्रभु ने अपने वचन में हमारे लिए रखा है, जो प्रभु ने हमारे लिए प्रकट किया है, हमने उसे वचन में देखा है। और आज जैसे मैंने कहा था कि वो जो वचन है वो एक सप्ताह में या एक दिन में वो पूरा नहीं हो सकता, हमको उसके लिए कंटिन्यूसली दो सप्ताह में हमको जुड़ना पड़ेगा कि हम बाकी आने वाले जो तीन वचन हैं, जो तीन पद हैं भजन संहिता तेईस के, हम उसे पूरा मेडिटेट कर सके, मनन कर सकें। तो आज हम प्रभु यीशु मसीह के नाम से यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं फिर से कि हम यीशु मसीह के उस प्रकाशन को जो प्रभु हमारे लिए रखे हैं हम यहाँ पे रिसीव कर सकें। तो क्या आप सब तैयार हैं इस अद्भुत प्रकाशन को पाने के लिए? भजन संहिता तेईस का जो अगला प्रकाशन जो प्रभु हमारे लिए रखे हैं इसे हम देखेंगे। पर सबसे पहले मैं चाहूँगा कि फिर से आप जहाँ कहीं से भी जुड़े हैं, भले ही आपका माइक ऑफ रहे, फिर से एक बार हम भजन संहिता तेईस को हम एक साथ बोलेंगे। और फिर क्योंकि ये छः पद है, कोई बहुत ज़्यादा नहीं है, तो इसे हम बोलेंगे एक साथ, फिर उसके बाद हम आगे वचन में हम सीधा डुबकी लगाएंगे, डाइव करेंगे। तो यदि आप अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ बैठे हुए हैं, जुड़े हुए हैं, तो आप एक साथ इसे बोल सकते हैं, भले आपका माइक ऑफ रहे। चलिए एक साथ। यहोवा मेरा चरवाहा है, मुझे कुछ घटी ना होगी। वह मुझे हरी हरी चराइयों में बैठाता है, वह मुझे सुखदाई जल के झरने के पास ले चलता है। वह मेरे जी में जी ले आता है, धर्म के मार्गों में वह अपने नाम के निमित्त मेरी अगुवाई करता है। चाहे मैं घोर अंधकार से भरी हुई तराई में होकर चलूं तो भी हानि से न डरूंगा, क्योंकि तू मेरे साथ रहता है। तेरे सोटे और तेरी लाठी से मुझे शांति मिलती है। तूने मेरे सताने वालों के सामने मेरे लिए मेज बिछाया है, तूने मेरे सर पर तेल मला है, मेरा कटोरा उमड़ रहा है। निश्चय भलाई और करुणा जीवन भर मेरे साथ साथ बनी रहेंगी, और मैं यहोवा के धाम में सर्वदा वास करूंगा। आमीन। Praise the Lord. सो हम परमेश्वर पिता को धन्यवाद देते हैं इस सुंदर वचन के लिए। पिछले हफ्ता हमने भजन संहिता एक से तीन तक हम मेडिटेट किए थे, हम मनन किए थे। आज हम जाएंगे भजन संहिता तेईस अध्याय के चौथे पद से। और इसमें जाने से पहले मैं सबसे पहले आपका ध्यान इसमें लाना चाह रहा हूँ कि पहला जो पूरा तीन पद है वहाँ पे जो दाऊद है, दाऊद एक चरवाहा था। इस चीज़ को आप बहुत अच्छे से जान के रखिएगा। दाऊद एक ऐसा चरवाहा था जो अपनी भेड़ों से बहुत अधिक प्रेम करता था। और दाऊद, जब आप पढ़ोगे पहला शमूएल उसके सत्रहवें अध्याय में, तो दाऊद जब शाऊल के सामने जाता है तो दाऊद इस बात को बताता है, इस बात को मेंशन करता है कि मैं कैसा चरवाहा हूँ। यदि मेरी भेड़ों को कोई शेर या भालू भी मुझसे छीन करके ले जाते हैं तो मैं उनके मुंह से अपनी भेड़ों को मैं वापस ले आता हूँ।
ये वो चरवाहा था, एक एक भेड़ों के लिए जो चिंता करने वाला चरवाहा था दाऊद, एक एक भेड़ों की रक्षा करने वाला चरवाहा था दाऊद। पर भजन संहिता 23 में दाऊद अपने आप को एक भेड़ के समान देख रहा है और प्रभु यीशु मसीह उसके चरवाहा है। और भजन संहिता 23 को दाऊद इसीलिए लिखता है कि मैं यीशु की भेड़ हूँ और यीशु मेरा चरवाहा है। आपको मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ परमेश्वर के वचन से कि प्रभु यीशु मसीह वो सच्चे और अच्छे चरवाहा हैं जो अपनी भेड़ों के लिए अपने प्राण को दिए। प्रभु यीशु मसीह वो चरवाहा हैं जो हमारे लिए अपने प्राणों को दिए। और आपको मालूम है कि यीशु मसीह अपनी भेड़ों के लिए अपने प्राण को कैसे दिए? वो स्वयं भेड़ कर, भेड़ बन करके प्रभु यीशु मसीह अपने प्राण को अब बलिदान किए, अपने जीवन को बलिदान दिए। यूहन्ना पहले अध्याय के 29 पद को जब आप पढ़ोगे, जब यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ने यीशु को देखा तो उसने यीशु को देख करके क्या बोला? देखो परमेश्वर के मेमने को, behold the lamb of God. यूहन्ना जो प्रभु यीशु मसीह का चेला था, जब प्रकाशित वाक्य के पांचवें अध्याय को जब वो लिख रहा था, तब यूहन्ना रोने लगा क्योंकि उसे कोई योग्य नहीं मिल रहा था कि वो उस पुस्तक को खोल सके या उसकी मुहरों को तोड़ सके। तब प्राचीनों ने यूहन्ना को क्या बोला? मुड़ करके देख यहूदा के गोत्र के सिंह को। और जब यूहन्ना मुड़ करके देखा तो उसने क्या देखा आपको मालूम है? परमेश्वर के वचन में लिखा है, यूहन्ना मुड़ करके परमेश्वर के मेमने को सिंहासन के बीच में उसने देखा। प्रभु यीशु मसीह को परमेश्वर का मेमना कहा गया। तो बाइबल हमको बताती, जब आप पढ़ोगे इब्रानियों में, आई लव दिस वर्स, ये पद मुझे बहुत अच्छा लगता है कि प्रभु यीशु मसीह चौथे अध्याय में, इब्रानियों चौथे अध्याय में, प्रभु यीशु मसीह हमारे समान सारी बातों में वो परखे गए, पर सारी बातों में वो निष्पाप निकले। किसी भी जगह पे प्रभु यीशु मसीह ने गलती नहीं की। आज आपके मन में प्रश्न आता है कि अर्पित, मैं जिस प्रकार की परेशानी से, जिस प्रकार की, अ, चिंता से, मुसीबत से, तकलीफ़ से मैं गुजर रहा हूँ, तुम नहीं समझ सकते या कोई मनुष्य नहीं समझ सकता। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, ना मैं समझ सकता ना कोई दूसरा मनुष्य समझ सकता, पर प्रभु यीशु मसीह उन तकलीफ़ों से वो गुजर चुके हैं और वो उन तकलीफ़ों को जानते हैं जिससे आप गुजर रहे हैं। इसलिए बाइबल बोलती है कि प्रभु यीशु मसीह हमारे समान सारी बातों में परखे गए, पर किसी बातों में उन्होंने पाप नहीं किया ना गलती किया, सारी बातों में वो निष्पाप निकले। तो प्रभु यीशु मसीह वो एक चरवाहा है, he is the good shepherd, वो अच्छे चरवाहा हैं, पर वो अपनी भेड़ों के लिए जब अपने प्राण को दिए तो वो स्वयं भेड़ बन करके, स्वयं मेमना बन करके वो अपने प्राण को मेरे और आपके लिए दिए। हाउ गुड इट इज, कितना ब्लेसेड मोमेंट ये, कितना ब्लेसेड आश, कितने धन्य मैं और आप हैं कि प्रभु यीशु मसीह जो परमेश्वर का पुत्र है वो हमारे लिए अपने जीवन को बलिदान दिया। क्या आपने इस चीज़ को सोचा है एक पल के लिए कि प्रभु यीशु मसीह वो राजाओं के राजा हैं, प्रभुओं के प्रभु हैं, वो महिमा के सिंहासन पर, बाइबल बोलती है इसराइल की स्तुति रूपी सिंहासन पर विराजमान होने वाला परमेश्वर है, जिसके सामने स्वर्गदूत मुंह के बल गिरते हैं। अब एक पल के लिए सोचिए कि वो प्रभु जिसके सामने स्वर्गदूत मुंह के बल गिर रहे हैं, वो मनुष्य का रूप लेकर के इस पृथ्वी पर आए। ये कितने शर्म की बात है। आप विचार करिए, आप इस चीज़ को सोचिए कि मैं और आप हम मनुष्य हैं, और यदि मैं आपको बोलूं कि आप चींटी बन जाइए और चींटी बन करके चींटियों के जैसा जीवन जिए जिए तो आपको कैसा लगेगा? ये एक मनुष्य के लिए शर्म की बात है, क्योंकि जो स्टैंडर्ड, जो ग्लोरी, जो महिमा अभी हमारे पास है एज अ ह्यूमन बीइंग, एक मनुष्य के रूप में, वो चींटियों के पास नहीं है। तो जब हम, जब मैं आप बोल रहा हूँ कि आप चींटी बन जाओ, तो ये आपके लिए एक शर्म की बात है। इसी चीज़ को आप विचार करिए प्रभु यीशु मसीह के लिए। वो प्रभुओं के प्रभु हैं, राजाओं के राजा हैं। जब वो मनुष्य बन करके आए, ये कितनी शर्म की बात है। पर उन्होंने उस शर्म को अपने ऊपर लिया मेरे और आपके कारण। और इतना ही नहीं, बाइबल क्या बोलती, प्रभु यीशु मसीह इतने नम्र और दीन हो गए कि प्रभु यीशु मसीह जानवर भी बन गए। मैं कैसे बोल रहा हूँ? मैं बाइबल से बोल रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा मेरे शब्दों को। यीशु मसीह को परमेश्वर का मेमना बोला गया। मेमना क्या होता है? लैम्ब क्या होता है? लैम्ब का मतलब एनिमल, जानवर हो, जानवर होता है। जब आप पुराने नियम में भी पढ़ोगे तो वहां पे लिखा है कि जो एनिमल सेक्रीफाइस किए जाते थे परमेश्वर पिता को, वो क्या है? हम हिंदी में बोलते हैं हम जानवर, इंग्लिश में हम बोलते हैं एनिमल। तो प्रभु यीशु मसीह इतने नम्र और दीन बन गए मेरे और आपके लिए कि वो जानवर भी बन गए और हमारे लिए अपने प्राण को वो दिए एज अस, हमारे समान बन करके सारी चीज़ों में वो परखे गए। तो प्रभु यीशु मसीह हमको उन सारी चीज़ों से निजात दिला सकते हैं जिससे आज हमको परेशानी होती है। हमको सारी उन तकलीफ़ों से चंगाई दे सकते हैं, छुटकारा दे सकते हैं जो आज हमको ट्रबल करती है, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह उन सारी चीज़ों से होकर के गुजर चुके हैं। तो प्रभु यीशु मसीह हमारे लिए और हमारे जैसे वो क्रूस में बलिदान हुए। इसे कहीं पर लिख करके रख लीजिए। जब भी आपको चिंता होती है, परेशानी होती है, तो हमेशा इस चीज़ को याद रखिएगा कि प्रभु यीशु मसीह हमारे लिए और हमारे जैसे प्रभु यीशु मसीह क्रूस में बलिदान हुए। और आज जब प्रभु यीशु मसीह पिता की दाहिनी ओर जब विराजमान है हमारे महायाजक के रूप में, तो प्रभु यीशु मसीह वो पिता की दाहिनी ओर इसलिए नहीं बैठे हैं कि वो परमेश्वर के पुत्र हैं। दैट ही इज, यीशु मसीह हमेशा परमेश्वर के पुत्र हैं, कोई डाउट नहीं। दुष्टात्मा भी जानती है कि यीशु मसीह परमेश्वर का पुत्र है, कोई डाउट नहीं। वो कॉन्फेस करती थी, आप सुसमाचार में आप पढ़ोगे कि हे परमेश्वर के पुत्र, यीशु मसीह परमेश्वर का पुत्र है। तो यीशु मसीह पिता की दाहिनी ओर इसलिए नहीं बैठे कि वो परमेश्वर के पुत्र हैं, वो हमेशा परमेश्वर के पुत्र हैं। प्रभु यीशु मसीह पिता की दाहिनी ओर इसलिए विराजमान है कि वो मेरे और आपको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, मेरे और आपको पिता के सामने प्रदर्शित कर रहे हैं, रिप्रेजेंट कर रहे हैं। बाइबल बोलती है पहला यूहन्ना उसका दूसरा अध्याय का पहला पद, पहला यूहन्ना दूसरा अध्याय पहला पद। यदि आपके पास इंग्लिश बाइबल है तो आप इंग्लिश बाइबल में इसे चेक करिएगा, वहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि कोई पाप ना करे, पर जो पाप करता है वह यह जाने कि पिता की दाहिनी ओर, इंग्लिश में लिखा हुआ है we have an advocate before father. हमारे पास पिता के सामने एक एडवोकेट है, अर्थात धर्मी प्रभु यीशु मसीह। अब एडवोकेट का क्या रोल होता है, अधिवक्ता का क्या रोल होता है? अधिवक्ता का काम होता है कि यदि उसका क्लाइंट, यदि उसका पक्षकार सही हो कि गलत हो, वो अपने क्लाइंट का पक्ष रखता है न्यायालय में, जज के सामने में। परमेश्वर पिता ही इज़ द ट्रू जज, और वो जज के सामने जो हमारा पक्ष रखने वाला है वो हमारा प्रभु है। और परमेश्वर पिता हमको देख करके हमको जज नहीं करते, परमेश्वर पिता हमारे महायाजक को देख करके हमको जज करते हैं। जो हमारा जैसा प्रभु यीशु मसीह है पिता की दाहिनी ओर, वैसे हम इस संसार में हैं। Hallelujah, how blessed we are. कितने धन्य हैं मैं और आप कि प्रभु यीशु मसीह मेरे और आपके साथ हैं। I am feeling very proud and very blessed to have Jesus in my life. मुझे बहुत खुशी और घमंड है कि यीशु मेरे जीवन में है और यीशु मेरे पास है। एंड आई बिलीव कि ये घमंड और ये, ये खुशी आपको भी महसूस हो रही होगी कि प्रभु यीशु मसीह हमारे साथ है। हमें और कुछ नहीं चाहिए। We have Jesus, we have good shepherd. हमारे पास एक अच्छा चरवाहा है। तो प्रभु यीशु मसीह वो अच्छे और सच्चे चरवाहा हैं। तो दाऊद भी अपने आप को कैसे देखता है? एक भेड़ के समान, महान और अच्छे चरवाहा का भेड़ के समान दाऊद अपने आप को देखता है। तो पहले पद से लेकर के तीसरे पद तक हमने परमेश्वर के वचन में हम मनन कर चुके थे। अब हम देखेंगे चौथे पद से, और चौथे पद में जो परमेश्वर ने मुझे दिखाया है, वर्ड टू वर्ड अपने वचन से, बाइबल से जो परमेश्वर ने मुझे दिखाया है, आई बिलीव कि सचमुच में आप इस प्रकाशन से आप आशीषित होने वाले हैं आज की शाम को। इसके अलावा जितने भाई बहन जो यूट्यूब से मुझे सुन रहे हैं, जब इस ऑनलाइन मीटिंग के बाद जब ये वचन यूट्यूब में जाएगा तो आप सब भी यीशु मसीह के नाम से आप ब्लेस्ड होने वाले हैं इस वचन के द्वारा, इस प्रकाशन के द्वारा। और ये जो प्रकाशन है, ये प्रकाशन मैंने किसी को पहले प्रचार करते हुए नहीं सुना। आपका, आप इसे चेक करिएगा, कहीं पे भी कोई भी इस बातों को जो मैं आज, आज आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, आप किसी को पहले प्रचार करते हुए नहीं सुनेंगे, क्योंकि ये सीधा प्रभु की ओर से ये प्रकाशन मुझे मिला है और आप लोग पहले हैं जो इस प्रकाशन को आप पाने वाले हैं। तो यदि आप इस वचन को आज सुन लेते हैं और आपको लगता है कि आपके कोई रिलेटिव को ये वचन सुनना है, तो ये मैसेज कुछ दिनों के बाद ये वचन मेरे यूट्यूब पे डल जाएगा, तो आप इसे फिर से सुन सकते हैं और अपने कोई करीबी को जिसको इस वचन की ज़रूरत है आप उसे भी सुना सकते हैं कि वो भी आशीषित हो सके। तीसरे पद को हम देखे थे, चौथे पद में आइए। यदि आप बाइबल खोले हैं तो वहाँ पे देखिए, दाऊद वहाँ पे बोल रहा है भजन संहिता तेईसवें अध्याय के चौथे पद में कि चाहे मैं घोर अंधकार से भरी हुई तराई में होकर के चलूं, मैं हानि से ना डरूंगा। क्यों? क्योंकि तू मेरे साथ रहता है। अब सबसे पहले मैं आपका जो फोकस यहाँ पे लाना चाह रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा, कि पहले पद से लेकर के तीसरे पद तक, आप अपनी बाइबल रखें उसमें देखते जाइए। पहले पद से तीसरे पद में दाऊद इस बात को बोलता है कि परमेश्वर तू मुझे चरा रहा है, तू मुझे लेकर के चल रहा है। ध्यान दीजिएगा, मैं इसे बोल रहा हूँ, यहोवा मेरा चरवाहा है, मुझे कुछ घटी ना होगी। वह मुझे हरी हरी चराइयों में बैठाता है, वह मुझे सुखदाई जल के झरने के पास ले चलता है, वह मेरे जी में जी ले आता है, धर्म के मार्गों में वह अपने नाम के निमित्त मेरी अगुवाई करता है। तो मतलब एक पद से लेकर के तीसरे पद तक आप देखोगे तो आपको पता चलेगा कि परमेश्वर पिता दाऊद को लीड कर रहे हैं, परमेश्वर पिता हर एक जगहों पर दाऊद को चरा रहे हैं, दाऊद को लेकर के जा रहे हैं। और ये मेरे और आपके साथ भी रेलिवेंट है, मेरे और आपके साथ भी ये सुसंगत है कि हर एक अच्छी चीज़ों में, हर एक अच्छी जगहों पर परमेश्वर पिता मेरे और आपको लेकर के जा रहे हैं। पर चौथे पद में दाऊद ये नहीं बोलता कि वह मुझे अंधकार की तराई में ले जा रहा है, ना, नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। ध्यान दीजिए, चौथे पद में दाऊद बोलता है चाहे मैं। अब यहाँ पे फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन आ गया, एक व्यक्ति सर्वनाम यहाँ पे आ गया, चाहे मैं घोर अंधकार से भरी हुई तराई में होकर के चलूं। मतलब घोर अंधकार की भरी हुई तराई में परमेश्वर पिता मुझे नहीं ले जा रहे हैं, मैं स्वयं घोर अंधकार की भरी हुई तराई में जा रहा हूँ। मैंने स्वयं अपने जीवन में कुछ ऐसे निर्णय लिए हैं, मैंने अपने जीवन में कुछ ऐसे डिसीजंस लिए हैं जिसके कारण आज मैं घोर अंधकार की तराई में होकर के जा रहा हूँ। परमेश्वर पिता मुझे नहीं ले जा रहे हैं। ध्यान दीजिएगा चौथे पद में, इसलिए मैंने एक पद से तीन पद तक आपके सामने इसे शेयर किया। आज देखिए, आज मुझे बहुत ख़राब लगता है इस चीज़ को कि आज बहुत से लोग परमेश्वर पिता को ब्लेम करते हैं, परमेश्वर के ऊपर उंगली उठाते हैं कि आज तुम्हारे जीवन में जो तकलीफ़ है, बीमारी है, ये परमेश्वर की ओर से है। परमेश्वर आज अपने लोगों की ताड़ना बीमारी के द्वारा करता है। आपके जीवन में किसी प्रकार की कोई बहुत बड़ी समस्या आ गई तो लोग बोलते हैं कि तुमने कोई बहुत बड़ा पाप किया है जिसकी तुम्हें क्षमा नहीं मिली है, इसलिए ये दंड परमेश्वर तुमको दे रहे हैं। This is all nonsense. ये सारी इररिलेवेंट बातें हैं, असुसंगत बातें हैं जो आउट ऑफ बाइबल है। कभी भी ऐसी बातों पर विश्वास मत करिए। सुसमाचार में ट्रेस करिए, यदि किसी को भी यीशु ने ऐसा बोला होगा कि तेरे पाप के कारण ये बीमारी तुझ पर पड़ी है, तेरे पाप के कारण तुझे ये दंड मिला है, नेवर, किसी को नहीं। आ, आज से तीन हफ्ता पहले, मतलब इसके पहले एक जो संडे हमने भजन संहिता तेईस में मनन किया था, उसके पहले वाला जो संडे था, ये वचन मेरे यूट्यूब पे डला हुआ है, आप इसे जा करके एक बार सुनिएगा। मैं थोड़ा सा आपको इसे बताता हूँ, डिटेल में नहीं जाऊँगा क्योंकि समय ज़्यादा हो जाएगा। एलिया जब सुनेमिन, सु-, शुनेम में रहने वाली स्त्री के जब घर में गया, सारपत नगर में, सॉरी सुनेम जो था वो एलीशा का घटना था, शुनेम की जो स्त्री थी, एलिया जिसके पास भेजा गया था वो सारपत नगर की विधवा थी। तो सारपत नगर में जब एलिया भेजा गया तो वहाँ उस स्त्री का बेटा मर जाता है। तो जब उस स्त्री का बेटा मर जाता है तो वो स्त्री क्या बोलती है, क्या तू मेरे यहाँ इसलिए आया है कि मेरे पापों को तू मुझे स्मरण दिलाए?
तो एलिय्याह वहाँ पे उस वक्त पाप प्रधान था, तो लोगों को लगता था कि हमारे पापों के कारण परमेश्वर हमको दंडित कर रहे हैं। पर नए नियम में जब आप देखोगे तो यीशु मसीह सबसे पहले जो लकवे के रोगी को यीशु ने क्या बोला? तेरे पाप क्षमा हुए। यीशु ने पहले ये बोला तेरे पाप क्षमा हुए, फिर यीशु ने बोला अपनी खाट उठा और चल फिर। जस्ट थिंक, आज आपके जीवन में जो गलतियाँ हैं, जो मिस्टेक्स हैं और आपके जीवन में जो परेशानियाँ आ रही है, ये परमेश्वर की ओर से नहीं है। मैं आपको बता रहा हूँ, I want to tell you, इस झूठ को मैं तोड़ता हूँ परमेश्वर के वचन से, यीशु मसीह के नाम से, आपके जीवन से। आज आपके जीवन में जितनी भी परेशानियाँ हैं, तकलीफ़ें, ये परमेश्वर की ओर से नहीं है। इस संसार में जो वायरस फैल रहे हैं, बीमारियाँ आ रही हैं, डेथ डी के डिजीज़ है, ये परमेश्वर की ओर से नहीं है। प्रिय भाई और बहनों, बाइबल बोलती है कि भजन संहिता, सॉरी, यूहन्ना के, यूहन्ना को जब आप पढ़ोगे, यूहन्ना पहला अध्याय और उसके तीसरे अध्याय दोनों को जब आप पढ़ोगे तो बाइबल बोलती है परमेश्वर की ज्योति इस पृथ्वी पर आई, पर लोगों ने अंधकार को ज्योति से प्रिय समझा। मतलब वो ज्योति कौन है? वो ज्योति प्रभु यीशु मसीह है। परमेश्वर ने हेवंस बेस्ट, स्वर्ग की बेस्ट वस्तु को परमेश्वर ने दिया, पर लोगों ने उस परमेश्वर के पुत्र को रिजेक्ट कर दिया, उसे ग्रहण नहीं किया। पर जितनों ने उसे ग्रहण किया, बाइबल बोलती है उसे उसने परमेश्वर का पुत्र होने का अधिकार दिया। यदि ये संसार यीशु को ग्रहण कर लेता तो आज ये संसार ऐसा नहीं होता जैसा ये संसार है। बहुत से लोग परमेश्वर को ब्लेम करते हैं कि, आ, परमेश्वर बीमारियों के द्वारा आपकी ताड़ना करता है। परमेश्वर की इच्छा है कि आप बीमार रहो। आपने बहुत से लोगों को ऐसे बोलते हुए सुना होगा, मैंने बहुत से लोगों को सुना है और मैं उन लोगों का, उन प्रचारकों का नाम मैं नहीं लेना चाहता, आप स्वयं इसे देख लीजिएगा। तो बाइबल हमको बताती है कि प्रभु यीशु मसीह हमारे पापों को उठा लिए। निश्चय, भजन संहिता तिरपन फिफ्टी थ्री का फोर और फाइव। तो ये जो बोल रहे हैं कि परमेश्वर की इच्छा है कि आप बीमार रहो, और यदि आपको लगता है कि परमेश्वर की इच्छा है आपके जीवन में कि आप बीमार रहो, तो फिर आप डॉक्टर्स के पास क्यों जाते हैं? परमेश्वर की इच्छा उसे अपने जीवन में पूरा होने दीजिए, आप डॉक्टर्स के पास मत जाइए। नहीं, परमेश्वर की इच्छा नहीं है कि आप बीमार रहो। अ, परमेश्वर ने क्या, क्या, आ, क्या प्रेयर की परमेश्वर ने हमारे लिए अपने चेला, अपने दास यूहन्ना के द्वारा। यूहन्ना उसकी तीसरी पत्री को आप पढ़ेंगे, उसका पहला और दूसरा पद में गयुस के लिए जो प्रार्थना करता है यूहन्ना, हे मेरे प्रिय, मेरी इच्छा है कि तू हर बातों में उन्नति करे और स्वस्थ रहे जैसी तेरी आत्मा उन्नति करती है। तो स्वस्थ रहने, ये परमेश्वर की इच्छा है कि आप स्वस्थ रहो। तो इस चीज़ को हमेशा याद रखिएगा कि जितनी भी अच्छी ब्लेसिंग आपके जीवन में है, इट इज़ फ्रॉम गॉड। पर जहाँ पे भी आपके जीवन में कोई अंधकार का समय आता है, कोई ऐसा मोमेंट आता है जहाँ पे आपके जीवन में कुछ गलतियाँ हैं, मिस्टेक्स हैं या परेशानी है, आप जान जाइए कि कुछ ना कुछ निर्णय आपने लिया है जिसके कारण ये अंधकार की तराई से आप होकर के गुजर रहे हैं। तो दाऊद यहाँ पे बोलता है कि परमेश्वर वह मुझे हरी हरी चराई में बैठाता है, परमेश्वर हब सब अच्छी चीज़ों को मेरे लिए करते हैं। पर जब मैं कोई गलत डिसीजन लेता हूँ, चाहे मैं घोर अंधकार से भरी हुई तराई में होकर के चल रहा हूँ, अब मैं गलत डिसीजन ले लिया हूँ, मैं गलत निर्णय ले लिया हूँ अंधकार की भराई में, अंधकार से भरी हुई तराई में चलने का निर्णय, अब क्या होगा? परमेश्वर ने यह वायदा किया कि उस अंधकार की भी तराई में मैं तुम्हारा साथ ना छोड़ूंगा, मैं तुम्हारे साथ रहूंगा। और दाऊद बोलता है कि मैं किसी हानि से ना डरूंगा। क्यों? क्योंकि तू मेरे साथ रहता है। यदि आपके जीवन में कोई ऐसा मोमेंट आता है जब आप अंधकार की भरी हुई तराई में हैं, आप, आप चारों ओर, चारों ओर से भले आपको तकलीफ़ें नज़र आएंगी, पर जब आप अपने सामने में देखोगे तो आपकी सांस से भी नज़दीक, closer to your own breath, प्रभु यीशु मसीह आपके साथ आपको खड़े मिलेंगे, जो आपका हाथ थाम करके आपके साथ खड़े हुए हैं। अब यहाँ पे परमेश्वर के वचन से मैं उस प्रकाशन को आपको दे, देना चाह रहा हूँ जो प्रभु ने मुझे दिया। ये चौथे पद में बहुत अमेजिंग बात छिपी हुई है। चौथे पद भजन संहिता तेईस का जो बीच का जो लाइन है वो क्या है आपको मालूम है? आप इसे आराम से बैठ के गिनिएगा और बीच की लाइन निकालिएगा कि बीच में कौन सा पद आता है। मैं आपको बताता हूँ कि बीच में कौन सा पद आता है, क्योंकि तू मेरे साथ रहता है। ये जो लाइन है ये भजन संहिता तेईस के बीचों बीच है, या आप इसे कह सकते हो कि ये लाइन सैंडविच है। इस तरफ एक ब्रेड है, दूसरे तरफ एक ब्रेड है, बीच में तू मेरे साथ रहता है, ये सैंडविच है पूरे भजन संहिता तेईस में। अब आ जाइए आप मेरे साथ, आप बाइबल रखें तो जल्दी से खोलिए उत्पत्ति उसका चौदहवां अध्याय। उत्पत्ति उसके चौदहवें अध्याय को जब आप देखेंगे तो उसके आखिरी पदों में आप आइए तो यहाँ पे बाइबल हमको बताती है कि अब अब्राहम जो है उस समय में अब्राम था, परमेश्वर ने उसका नाम नहीं बदला था, तो उस समय में उसका नाम था अब्राम। तो बाइबल हमको बताती है कि अब्राहम का जो भतीजा था लूत, उस लूत को किडनैप करके या पकड़ करके चार राजा जो हैं उसे ले जाते हैं। और जब उसे ले जाते हैं तो अब्राहम को ये बात पता चलती है, तो अब्राहम उन चारों राजाओं को चेज करता है, उनके पीछे जाता है लूत को बचाने के लिए। और बाइबल हमको बताती है कि अब्राहम जाता है और see the presence of the Lord, परमेश्वर की उपस्थिति यदि आपके पास है, जो मैंने स्टार्टिंग में बोला, I am very proud that Jesus is with me, मुझे और कुछ नहीं चाहिए क्योंकि यीशु मेरे साथ है। और यीशु मेरे साथ है मतलब मेरे पास सब कुछ है। मैंने स्टार्टिंग में इसीलिए इसे बोला, अब्राहम के पास उस वक्त कुछ नहीं था, सिर्फ परमेश्वर पिता उसके साथ थे, यीशु मसीह उसके साथ थे। वो गया और चार राजाओं को वो हरा दिया, डिफीट कर दिया। कैसे हरा दिया? परमेश्वर उसके साथ थे। वो जा करके उन चारों राजाओं को हराया। और बाइबल हमको बताती है, जब आप आखिरी पदों को पढ़ोगे, मलकीसेदेक वाली जो आपकी बाइबल में हेडिंग डली हुई है उसके नीचे के पद से देखिए, वहाँ पे बाइबल हमको बताती है कि अब्राहम राजा की तराई में या शावे की तराई में वहाँ पे वो आता है। ये कौन सी तराई है मैं आपको सीधे बताता हूँ, ये किद्रोन नाला है। किद्रोन नाला के बारे में जब आप पढ़ेंगे तो किद्रोन नाला को चार नामों से जाना जाता है, या तीन नामों से आप कह सकते हैं। सबसे पहले उसे बोला जाता है राजा की तराई, दूसरा उसे बोला जाता है शावे की तराई, वैली ऑफ शेवा, और योएल की पुस्तक में आप पढ़ोगे तो वहाँ पे किद्रोन नाला को यहोशापात की घाटी बोला गया है, यहोशापात की वैली ऑफ जेहोशापात। और चौथा उसे किद्रोन नाला बोला जाता है। तो ये चार नाम है किद्रोन नाले के। फिर से बताता हूँ, राजा की तराई, शावे की तराई, यहोशापात की तराई और किद्रोन नाला। किद्रोन नाला को जब आप पढ़ोगे इब्रानी में, जब मैंने इसे इब्रानी में चेक किया, वेरी अमेजिंग, बहुत ये आश्चर्यजनक है। किद्रोन का इब्रानी में अर्थ होता है, इब्रानी में मतलब होता है कदार, और कदार का अर्थ होता है अंधकार। किद्रोन को इब्रानी में कदार बोला जाता है, Q A D A R, कदार, और कदार का इब्रानी में अर्थ होता है अंधकार। तो किद्रोन की तराई, किद्रोन नाला जिसे आप बोल रहे हैं, तो किद्रोन का अर्थ क्या है? अंधकार। तो राजा की तराई में जब अब्राहम था, मतलब वो कहाँ था? घोर अंधकार से भरी हुई तराई में अब्राहम था। Are you able to see that? क्या आप इसे देख पा रहे हैं परमेश्वर के वचन से? एवरीथिंग हैज द मीनिंग. हर एक चीज़ों का बाइबल में मतलब है। अब्राहम कहाँ था चारों राजा को मार करके? राजा की तराई में, जिसे हम किद्रोन नाला बोलते हैं। किद्रोन नाला का अर्थ क्या है? किद्रोन नाला का अर्थ है अंधकार से भरी हुई तराई, कदार। और कदार का मतलब क्या होता है? अंधकार से भरी हुई तराई। तो अब्राहम अंधकार से भरी हुई तराई में था। तो जब अब्राहम, अब्राहम, अब्र, अब जब अब्राहम अंधकार से भरी हुई तराई में था, तो बाइबल हमको बताती कि वहां पे सदोम का राजा आया। सदोम का राजा कौन है आप जानते हैं? सदोम का राजा, जब भी आप बाइबल में पढ़ते हैं सदोम का राजा, वो हमेशा शैतान को सिग्निफाई करता है, शैतान को रिप्रेजेंट करता है। क्योंकि आप आगे चल करके सदोम के बारे में उत्पत्ति में ही आप पढ़ोगे तो उत्पत्ति में और स्टार्टिंग में लूत के समय से भी जब आप पढ़ोगे तो आपको मिलेगा सदोम और अमोरा वो कैसी जगह थी, सदोम एंड गोमोरा वो कैसी जगह थी, आप बहुत भली भांति जानते हैं। इसके साथ ही साथ सदोम का जो राजा था, उत्पत्ति चौदहवें अध्याय में आपको उसका नाम मिलेगा, उस राजा का नाम था बेरा, बी ई आर ए बेरा, और हिंदी में बामे की मात्रा बे, रामया की मात्रा रा, बेरा। मैं ये स्पेलिंग क्यों बता रहा हूँ आपको? क्योंकि बेरा का अर्थ जब आप इब्रानी में देखोगे तो बेरा का मतलब होता है सन ऑफ इविल, दुष्ट का पुत्र। आप इसे चेक कर लीजिएगा। बेरा का अर्थ होता है दुष्ट का बेटा, दुष्ट का पुत्र, और ये सदोम का राजा था बेरा। तो मतलब आप कह सकते हो कि सदोम शैतान को सिग्निफाई करता है, और जो वहां का राजा था उसका नाम था बेरा, वो दुष्ट का बेटा था। तो उस अंधकार से भरी हुई तराई में अब्राहम को हानि पहुंचाने के लिए सदोम का राजा था, दुष्ट का बेटा वहां पर था। पर बाइबल क्या बोलती भजन संहिता 23 में, चाहे मैं, अब एक चीज़ आप विचार करिए कि ऐसा क्या हुआ होगा कि अब्राहम किद्रोन के नाले में वो चला गया। विचार करिए, एक सोचने वाला प्रश्न आता है कि अब्राहम क्यों किद्रोन के नाले में वो गया। I believe, मैं विश्वास करता हूं कि अब्राहम, क्योंकि किद्रोन का नाला का जो लोकेशन है इस तरफ में है, ये मेरे राइट हैंड को आप देखिए, इस तरफ में है मोरिया पहाड़ जिसमें परमेश्वर का मंदिर बना हुआ है, इस तरफ में है, ये जो मेरा दूसरा हाथ दिख रहा, इस तरफ में है जैतून पहाड़, माउंट ऑलिव्स, जहाँ से प्रभु यीशु मसीह का रूपां, प्रभु यीशु मसीह का स्वर्गारोहण हुआ, एसेंशन हुआ, और बीच से जो नाला निकला है वो किद्रोन नाला है। सो I believe, मैं विश्वास करता हूँ कि अब्राहम जैतून पहाड़ के तरफ वाले रास्ते से वो आया होगा यरूशलेम में जाने के लिए, अ, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह भी जब यरूशलेम में वो प्रवेश करते थे तो प्रभु यीशु मसीह जैतून पहाड़ का, जब भी आप पढ़ोगे आपको मिलेगा प्रभु यीशु मसीह यरूशलेम से निकल करके जैतून पहाड़ पर वो चले जाते थे और वहाँ पर रात बिता करके फिर प्रभु यीशु मसीह यरूशलेम में आते थे। तो ये बहुत दूर नहीं है, ये यहाँ पे है मोरिया पहाड़ जो कि यरूशलेम है, ये भी यरूशलेम है, पर बीच में जो नाला है किद्रोन नाला, ये दोनों पहाड़ों को अलग करता है, दोनों पहाड़ों को ये डिवाइड करता है। तो इस तरफ है मोरिया पहाड़, इस तरफ है जैतून पहाड़। सो मैं विश्वास करता हूं कि अब्राहम इस तरफ से आया होगा और अब्राहम यरूशलेम में प्रवेश करने के लिए जब वो गया होगा तो उसे किद्रोन नाला को, नाला से हो करके ही जाना पड़ा होगा, क्योंकि और कोई दूसरा रास्ता नहीं है। सीधा सा रास्ता है, आप किद्रोन नाला को पार करो, यरूशलेम में या मोरिया पहाड़ में आप प्रवेश कर सकते हो, जो कि परमेश्वर का पवित्र पहाड़ है, जिस पहाड़ पर अब्राहम को परमेश्वर ने बोला कि अपने बेटे को तू बलिदान करना, मोरिया पहाड़। सो देखिए कि परमेश्वर ने अब्राहम को नहीं बोला कि अब्राहम तू उस किद्रोन के नाले में जा, नहीं, अब्राहम ने यह डिसीजन लिया कि मैं उस तराई से हो करके मैं यरूशलेम में प्रवेश करूंगा। तो बाइबल में क्या लिखा है भजन संहिता 23 के 4 में, चाहे मैं घोर अंधकार से भरी हुई तराई में होकर के चलूं। तो अब्राहम ने यह डिसीजन लिया कि मैं किद्रोन नाला से होकर के मैं जाऊंगा। तो अब्राहम, यदि अब्राहम के शब्दों में आप बोलो कि चाहे मैं घोर अंधकार से भरी हुई तराई में होकर के चलूं, किद्रोन नाला से, राजा की तराई से, शेवा की तराई से, मैं किसी हानि से ना डरूंगा, क्योंकि वहां पे सदोम का राजा था, उसको हानि पहुंचाने के लिए, उसे परेशान करने के लिए, उसे ट्रबल करने के लिए। तो अब्राहम ने बोला या दाऊद ने बोला, दोनों के कॉन्ट्रास्ट को देखिएगा कि मैं किसी हानि से नहीं डरूंगा क्योंकि तू मेरे साथ रहता है। और बाइबल हमको बताती है कि जब अब्राहम वहां पर था, घोर अंधकार से भरी हुई तराई में, बाइबल हमको बताती है कि मलकीसिदक जो कि शालेम का राजा है, और परम प्रधान परमेश्वर का याजक है, वो उस तराई में आता है। और मलकीसिदक कौन है? इब्रानियों सातवें अध्याय को आप पढ़िएगा, वहां पे बाइबल बोलती है मलकीसिदक के आदेश से, इंग्लिश में बहुत सुंदर लिखा हुआ है, by the order of Melchizedek Jesus Christ is our everlasting high priest. मलकीसेदेक के आदेश से प्रभु यीशु मसीह सदा के लिए हमारे महायाजक हैं। मैंने वचन के स्टार्टिंग में आपको जो बोला कि यीशु मसीह हमारे महायाजक के रूप में पिता की दाहिनी ओर विराजमान है, जो हमको रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए कि प्रभु यीशु मसीह उस तराई में अब्राहम के साथ थे और बाइबल हमको बताती है कि वहाँ पे जो स-, अ, सदोम का जो राजा था, सदोम का राजा एक ऑफर देता है अब्राहम को। क्या ऑफर था? कि सारी चीज़ों को जो जिसे तू लूट में लेकर के आया है, सारे लोगों को, सारी चीज़ों को तू मुझे दे दे और मैं तुझे धन संपत्ति से मैं तुझे माला माल कर दूंगा, मैं तुझे बहुत पैसा दूंगा, बहुत धन संपत्ति मैं तुझे दूंगा। ऑफर दिया था, बहुत अच्छा ऑफर, मैं तुझे पैसा दूंगा। कि आप जो भी आशीष को आज आप लेते हैं, इस चीज़ को हमेशा ध्यान रखिएगा कि वो आशीष कहाँ से आ रही है। यदि उस आशीष का सोता, यदि उस आशीष का सोर्स गलत है, उसे कभी मत लीजिएगा। यहाँ पे वो आशीष, आशीष मैं नहीं कहूँगा, यहाँ पे वो पैसा, वो जो धन था, उसका सोता कौन था, सोर्स क्या था? शैतान, बेरा, दुष्ट का बेटा, वो उसे ऑफर दे रहा था कि मैं तुझे धन संपत्ति दूंगा। और आपको मालूम है कि अब्राहम ने उसे लेने से इनकार कर दिया, क्योंकि अब्राहम को पता था कि ये गलत सोर्स से, गलत जगह से ये धन आ रहा है। और अब्राहम ने बोला कि मैं एक जूती का बंद, एक सूत भी मैं तेरे से नहीं लूंगा। और उससे न लेने के बदले अब्राहम ने दशवांश परमेश्वर पिता को चढ़ाया, मतलब मलकीसेदेक को, जो कि प्रभु यीशु मसीह का एक पिक्चर है। परमेश्वर पिता को उसने दशवांश चढ़ाया। और बाइबल मेरे और आपको बताती है कि आगे चल करके अब्राहम पूरे देश में रिचेस्ट मैन बन गया, सबसे धनी व्यक्ति बन गया अब्राहम। अब्राहम, अब्राहम ही नहीं, उसका जो बेटा था इसहाक, उत्पत्ति 26 अध्याय, अध्याय में आप इसे पढ़ेंगे। बाइबल हमको बताती है कि देश में बड़ा अकाल था। उस बड़े अकाल में परमेश्वर ने उसको इतनी आशीष दी कि वो देश में सबसे आशीषित व्यक्ति बन गया। और आसपास के जो लोग थे वो अब्राहम से, पलिश्ती लोग जो थे, अब्राहम से और इसहाक से जलन रखने लगे, क्योंकि वो आशीषित हुए। आपको मालूम है, परमेश्वर के वचन से मैं इस चीज़ को क्लियर करना चाह रहा हूं कि यदि अब्राहम वो धन संपत्ति को सदोम के राजा से ले लेता, तो बाद में जब अब्राहम धनी होता, परमेश्वर उसे आशीषित करते, तो वो सदोम का राजा बोलता कि इसे धनी मैंने बनाया है। शैतान बोलता कि अब्राहम को धनी मैंने बनाया है।
आप देख पा रहे हैं इस चीज को। तो जो भी आशीष गलत सोर्स से आ रही है उसे कभी मत लीजिए। इस चीज को यीशु मसीह की मिनिस्ट्री में आप देखिए, शैतान जब यीशु की परीक्षा ले रहा था, उसे एक ऊंचे कंगूरे पर, मंदिर के कंगूरे पर लेकर के गया और प्रभु यीशु मसीह को, और प्रभु को सारा संसार दिखाया और दिखा करके क्या बोला कि ये सारा संसार, सारी चीज़ें, सारा वैभव, सारा धन संपत्ति मुझे दिया गया है, मुझे झुक करके प्रणाम कर तो ये सब कुछ मैं तुझे दे दूंगा। देखिए दोनों चीज़ों को, यहाँ पे दुष्ट का बेटा बेरा, सदोम का राजा, यही चीज़ अब्राहम को बोला, अब्राहम ने उसे नहीं लिया। वही शैतान जब यीशु की परीक्षा ले रहा था, उसने यीशु को यही ऑफर दिया, मुझे झुक करके प्रणाम कर। यीशु ने बोला, लिखा है केवल तू अपने परमेश्वर के सामने झुकना, उसी की उपासना करना और उसी की आराधना करना। वहां से वो शैतान निकल गया। अब ध्यान दीजिएगा प्रिय भाई और बहनों कि प्रभु यीशु मसीह आपके आशीष के सोता है। कभी भी उन आशीषों पर, उन वस्तुओं पर निर्भर ना होइए जो गलत सोते से आशीष आ रही है। हमेशा प्रभु यीशु मसीह पर निर्भर होइए, वो आपकी ज़रूरतों को पूरा करेंगे, वो आपको डबल ब्लेस्ड करेंगे। अब्राहम उन धन संपत्ति को वो नहीं लिया क्योंकि उसे पता था कि ये चीज़ गलत जगह से आ रही है। एक चीज़ मैं और आपको क्लियर करना चाहूँगा कि उस वक्त जब शैतान यीशु की परीक्षा ले रहा था, तब शैतान ने बोला कि ये सब कुछ मुझे दिया गया है, सारा वैभव, सारी धन संपत्ति। किसके द्वारा? अदन की वाटिका में आदम ने सारा अधिकार, क्योंकि परमेश्वर ने सारा अधिकार आदम को दिया था, तो आदम जब शैतान की, शैतान के सामने जब वो सिर झुका लिया, उसकी आज्ञा को मान करके परमेश्वर की आज्ञा को उल्लंघन किया, मतलब शैतान की आज्ञा का वो पालन किया, इस फल में से खा ले, और जब उसे खाया तो सारा अधिकार आदम ने शैतान को दे दिया। इसलिए वो अथॉरिटी, वो अधिकार शैतान के पास था। इसलिए तो वो यीशु मसीह को बोल पाया कि ये सारा वैभव मेरे, मुझे दिया गया है, ये सारा धन संपत्ति मुझे दिया गया है, मुझे झुक करके प्रणाम कर तो मैं तुझे दे दूंगा। तो ध्यान दीजिएगा कि पहले आदम ने सारा अधिकार शैतान को दे दिया था, दूसरे आदम ने, प्रभु यीशु मसीह ने क्रूस की कलवरी में शैतान के सिर को कुचल दिए और सारा अधिकार जो शैतान के पास था यीशु वापस अपने हाथ में ले लिए। और यीशु मसीह वो अधिकार ले करके किसे दिए? मेरे और आपको। अब बोलोगे अर्पित कैसे तुम बोल सकते हो? मैं नहीं बोल रहा, बाइबल बोलती है। मत्ती 28 अध्याय के आखिरी 3 पदों को आप पढ़िए। यीशु मसीह ने क्या बोला? स्वर्ग और पृथ्वी का सारा अधिकार मुझे दिया गया है, मुझे दिया गया। मतलब यीशु ने उस अथॉरिटी को वापस शैतान से लिया और यीशु ने बोला अब तुम जाओ। यीशु मसीह ने मेरे और आपको बोला अब तुम जाओ और सारे संसार में सुसमाचार प्रचार करो, उन्हें पिता पुत्र पवित्र आत्मा के नाम से बपतिस्मा दो, उन्हें चेला बनाओ। तो यीशु ने उस अधिकार को वापस लिया और वो अधिकार मेरे और आपको दिया। तो वो अथॉरिटी आज मेरे और आपके पास है।
ध्यान दीजिएगा कि आज वो अधिकार में मैं, हमारे पास सारी अथॉरिटी जो प्रभु ने मेरे और आपको दिया। तो अब्राहम ने उस घोर अंधकार की तराई में प्रभु यीशु मसीह उसके साथ थे। वो कोई भी गलत डिसीज़न नहीं लिया, या गलत डिसीज़न मतलब कोई भी आशीष को, आशीष मैं नहीं बोलना चाहूँगा क्योंकि आशीष परमेश्वर की ओर से आती है। आ, बाइबल में लिखा हुआ नीति वचन में आप पढ़ेंगे कि परमेश्वर जब अपने लोगों को आशीष देता है तो उसमें दुख नहीं मिलाता है। इस चीज़ को हमेशा याद रखिएगा। पर जो सोर्स, गलत सोर्स से जब आप आशीष को या किसी वस्तु को या धन संपत्ति को आप लेंगे, मेक श्योर करिएगा कि उसमें आपको दुख भी भरा हुआ या दुख का मिक्सचर आपको उसमें मिलेगा। तो यहाँ पे उस अंधकार की तराई में प्रभु यीशु मसीह उसके साथ थे। आज मैं और आप जब हम अंधकार की भरी हुई तराई में हम चलते हैं, प्रभु यीशु मसीह मेरे और आपके साथ रहते हैं। जल्दी से इसमें एक और प्रकाशन मैं आपके साथ दूंगा जो परमेश्वर ने मुझे दिखाया। बाइबल मेरे और आपको बताती है कि जब आप पढ़ोगे पहला राजा और उसका बीसवां अध्याय, आप इसे आराम से पढ़िएगा, मेरे पास समय कम है, मैं इसे आ, इस लंबी लंबी कहानी को मैं शॉर्ट करके आपको बताता हूँ परमेश्वर के वचन से। पहला राजा बीसवें अध्याय को जब आप पढ़ोगे तो वहाँ पे बाइबल हमको बताती है कि अहाब उस समय इसराइल का राजा था और उस वक्त जो बेनहदद था, जो कि अराम का राजा था, उस वक्त जो अराम का राजा था उस राजा के साथ बत्तीस और राजा थे। कितने राजा? थर्टी टू। बत्तीस राजा सीरिया या अराम के राजा के साथ हाथ मिला लिए थे इसराइल के विरुद्ध लड़ने के लिए। तब परमेश्वर के एक नबी अहाब के पास आकर के बोलता है कि देख, अराम के राजा बेनहदद ने ऐसी ऐसी योजना बनाई है कि वो तुझ पर चढ़ाई करने वाला है। इसलिए परमेश्वर यहोवा यूं कहता है कि मैं तेरे हाकिमों के द्वारा, परमेश्वर ने यह नहीं बोला कि अहाब मैं तेरे द्वारा जीत दिलाऊंगा, नहीं, क्योंकि अहाब उस समय भटक चुका था बाल देवता के पीछे में। परमेश्वर ने अपने वाचा के कारण जिसने अब्राहम, इसहाक और याकूब से बांधी थी, अपने लोगों को परमेश्वर प्रोटेक्ट किए। तो परमेश्वर ने बोला कि मैं तेरे हाकिमों के द्वारा, और उस वक्त अहाब राजा के कितने हाकिम थे? बाइबल में लिखा हुआ है दो सौ बत्तीस, दो सौ बत्तीस हाकिम अहाब, अहाब राजा के पास थे। अराम के राजा के पास कितने राजा थे जो उसके हाथ मिलाए थे? बत्तीस राजा, थर्टी टू। और यहाँ पे कितने हाकिम थे? दो सौ बत्तीस, टू हंड्रेड एंड थर्टी टू। और उसके साथ ही साथ सात हजार इसराइली लोग, सेवन थाउजेंड इजराइलाइट्स, ये अहाब राजा के पास थे। तो नबी ने बोला इन लोगों के द्वारा परमेश्वर तुझे जीत दिलाएंगे। अब आप विचार करिए कि कितने ढेर सारे एक राजा के पास, जब आप हिस्ट्री पढ़ेंगे तो आपको मालूम हो सकता है या म-, मालूम आप कर सकते हैं। उदाहरण आप ले लीजिए मुगलों का। मुगल एक शासक था, एक राजा था, पर कितनी बड़ी सेना उसके पास थी, कितने बड़े लैंड को उसने इंडिया का इन्वेड किया या अपने, अ, अधिकार में लड़ करके उसने जीता। तो बत्तीस राजा जब एक साथ हैं तो आप इमेजिन करिए कि कितनी बड़ी सेना रही होगी। और इसराइलियों के पास दो सौ बत्तीस हाकिम, सात हजार पुरुष।
I love the style of God. परमेश्वर का जो तरीका है ये हमेशा ऐसा तरीका है कि परमेश्वर हर एक संसार के नीचों और तुच्छों को चुन लिए हैं कि जो हैं उन्हें लज्जित करें। और बाइबल हमको बताती है कि परमेश्वर पिता ने इन लोगों के द्वारा अराम के राजा को परमेश्वर ने डिफीट कर दिया, परमेश्वर ने उसे हरा दिया। अब ये वचन जो परमेश्वर पिता अपने नबी के द्वारा अहाब राजा को या इसराइलियों को दिए, आज ये मेरे और आपके लिए भी रेलिवेंट है। निकालिए मेरे साथ पहला राजा उसका 20वां अध्याय। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा कि आज मैं और आप हम नए वर्ष में हम प्रवेश कर चुके हैं। ये कौन सा वर्ष है? ये परमेश्वर का वर्ष है, महान अनुग्रह का, जिसमें सही जगह पे सही समय पे परमेश्वर अपनी हर एक आशीषों को प्रकट करेंगे। और ये नए वर्ष में हम प्रवेश किए हैं और नए वर्ष का आज पहले महीने का आखिरी संडे है। कल हम, या मैं कहूँगी अगले संडे जब हम प्रवेश करेंगे तो वो एक नया महीना हो जाएगा। देखिए बाइबल क्या बोलती है, यदि आप निकालिए पहला राजा 20वां अध्याय 22वां पद, वर्स 22। तब उस नबी ने इसराइल के राजा के पास जाकर कहा, जाकर लड़ाई के लिए अपने आप को, अपने को दृढ़ कर और सचेत होकर सोच कि क्या करना है, क्योंकि नए वर्ष लगते ही अराम का राजा फिर तुझ पर चढ़ाई करेगा। कब? नया वर्ष लगते ही। अभी बहुत दिन नहीं हुआ नया वर्ष लगे हुए, वर्ष 2023 लगे हुए बहुत ज़्यादा दिन नहीं हुआ है, मुश्किल से 5 हफ्ता हुए हैं नया वर्ष लगे हुए। तो नबी बोल रहा है उठ करके सोच। इसे अंडरलाइन करिएगा, मैं भी आपके साथ शेयर करूंगा कि सोच का मतलब क्या होता है। सोचने का मतलब होता है, यहाँ पे मैं आपको जल्दी से बता दूं, डिटेल में मैं नहीं जाऊंगा। सोचने का मतलब है, यहाँ पे जो इब्रानी शब्द आया है वो है आलिफ ताफ। आलिफ ताफ का मतलब होता है अल्फ़ा और ओमेगा। अल्फ़ा और ओमेगा जो शब्द है ये ग्रीक वर्ड है, यूनानी शब्द है। इसी अल्फ़ा और ओमेगा को इब्रानी में हम बोलते हैं आलिफ और टाव। आलिफ और टाव। तो ईश-, अल-, आलिफ और टाव या अल्फ़ा और ओमेगा कौन है? प्रभु यीशु मसीह। यीशु ने बोला I am the alpha, I am the omega, मैं, मैं ही अल्फ़ा, मैं ही ओमेगा हूँ। तो यीशु मसीह उस वक्त जब यूहन्ना को इन बातों को बोले तो यूहन्ना एक यहूदी था, तो यूहन्ना को यीशु मसीह ओम-, अल्फ़ा और ओमेगा नहीं बोले होंगे। यीशु मसीह यूहन्ना को बोले होंगे अनी आलिफ टाव। अनी का मतलब मैं, आलिफ और टाव, अल्फ़ा और ओमेगा। तो यहाँ पे सोचने के लिए जो इब्रानी शब्द आया वो है आलिफ और टाव। तो परमेश्वर का वचन ये बोल रहा है, परमेश्वर के उस नबी ने अहाब राजा से बोला कि सचेत हो और सोच कि तुझे क्या करना है, क्योंकि नए वर्ष लगते ही अराम का राजा तेरे ऊपर चढ़ाई करेगा। सीधा सा मतलब, सीधा सा वचन परमेश्वर पिता मेरे और आपको दे रहे हैं। वो वचन क्या है कि नए वर्ष लगते ही अपनी आंखें प्रभु यीशु मसीह की ओर उठाओ। नया वर्ष लग चुका है, नया जीवन आपको मिल चुका है, सचेत होकर के प्रभु यीशु मसीह की ओर देखो, प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करो, प्रभु यीशु मसीह पर निर्भर हो जाओ और निर्भर हो करके उसके अनुग्रह में आगे चलो। क्योंकि जब, क्योंकि नया वर्ष लगेगा, तुम्हारे एनिमीज तुम्हारे ऊपर अटैक करेंगे, क्योंकि ये संसार अंधकार और अंधकार होता चला जा रहा है। पर उस अंधकार की भरी हुई तराई में जब हम चलेंगे तो हमारे पास यीशु मसीह है। इसलिए सोच, सोचने का मतलब है यीशु मसीह की ओर अपनी निगाहें उठा, क्योंकि आराम अहाब तो कुछ भी अकेले नहीं कर सकता जब तक यीशु मसीह तेरे साथ नहीं है। This is hidden in the word of God. जब प्रभु ने मुझे इसे दिखाया, आई एम सो ब्लेस्ड, मैं बहुत आशीषित महसूस किया कि ये प्रकाशन प्रभु ने मुझे दिया कि इतनी अद्भुत बात इस पद में छिपी हुई है जो हम नहीं जानते। मैं इसीलिए बोलता हूँ कि संत के समय में पवित्र आत्मा यीशु के प्रकाशनों को हमारे लिए रिवील कर रहे हैं, हमारे लिए प्रकट कर रहे हैं। और ये पुराने नियम में आप यीशु मसीह को देखने के लिए पाएंगे। We are reading in the book of Kings, हम राजाओं की पुस्तक को पढ़ रहे हैं और आप इसमें यीशु को देख रहे हैं। तो ध्यान दीजिएगा कि उस नबी ने बोला कि तुम लड़ाई के लिए तैयार रहना नए वर्ष में यीशु मसीह पर निर्भर होकर के, यीशु मसीह की ओर अपनी दृष्टि लगा करके। और उसके बाद जब आप नीचे के पदों को पढ़ोगे तेईस से, तो वहाँ पे अराम का जो राजा है बेन हदद, वो कैसे करके वहाँ से भग गया था लड़ाई की जगह से, क्योंकि वो शराब पी करके मतवाला था। एकाएक परमेश्वर ने उनके सेना के ऊपर हमला करवा दिया। अब ध्यान दीजिएगा कि वहाँ पे एक एडवाइज़र था हर एक राजाओं के पास, इवन आज जितने देश के जो बड़े-बड़े लीडर्स हैं, उन हर एक लीडर्स के पास एक बहुत अच्छी एडवाइजरी टीम होती है, सलाहकारों की एक आ, टीम होती है जो हर एक चीज़ों में उनको सलाह करती है, ऐसा करना चाहिए या ऐसा नहीं करना चाहिए। आज इतने बड़े-बड़े जो लीडर्स हैं, हमारे देश में भी जो प्राइम मिनिस्टर है, प्रेसिडेंट है, उनकी एक पूरी टीम है, काउंसिल है, उनके पास एक एडवाइज़र की कमेटी है जो उनको एडवाइस करती है, ऐसा करना चाहिए, ऐसा नहीं करना चाहिए, ऐसा डिसीज़न लेना चाहिए, ऐसा डिसीज़न नहीं लेना चाहिए। उसी प्रकार से राजाओं के पास भी पुराने नियम में advisory board, advisory committee, advisory team रहती थी जो उनको सलाह देती थी। तो यहाँ पे कितना स्टूपिड सलाह अराम के राजा के जो सलाहकार थे उन्होंने दिया। आप इसे पढ़ेंगे तो वहाँ पे लिखा हुआ है कि उसका एक सलाहकार आकर के बोलता है कि इसराइल का राजा पहाड़ी देवता है, वो पहाड़ पर अपने लोगों को सफलता देता है, पहाड़ पर अपने लोगों को जीत दिलाता है ऊंचे स्थानों में, पर नीचे की तराई में आपको शब्द मिलेगा, निचली जगहों पर नीचे की तराई, इंग्लिश में स्पष्ट लिखा हुआ है वैली।
तो वो सलाहकार एडवाइस देता है, इस बार हम इसराइलियों के ऊपर पहाड़ पर नहीं या ऊंचे स्थान पर हमला नहीं करेंगे, इस बार हम इसराइलियों के ऊपर हम तराई में होकर के हमला करेंगे, हम वैली में होकर के हमला करेंगे। या आप कह सकते हो घोर अंधकार से भरी हुई तराई में हो करके हम इसराइलियों के ऊपर हम हमला करेंगे। पर इन लोगों को नहीं पता कि उस अंधकार की तराई में भी परमेश्वर हमारे साथ है, परमेश्वर अपने लोगों के साथ है उस अंधकार की तराई में। और परमेश्वर का वचन हमको बताता है कि जब ये एडवाइस उनको मिलती है अराम के राजा को, उसने यो, वो योजना बनाता है कि हम तराई में उनके ऊपर हमला करेंगे। परमेश्वर का नबी फिर से अहाब राजा के पास आता है और आकर के जो उसे बोलता है, देखिए परमेश्वर के वचन में अट्ठाईसवें पद से मैं आपके सामने पढ़ूंगा, उसे देखिए। तब परमेश्वर के उसी जन ने इसराइल के राजा के पास जाकर कहा, यहोवा यूं कहता है, अरामियों ने यह कहा है कि यहोवा पहाड़ी देवता है, परंतु नीची भूमि का नहीं है। मतलब वैली का वो परमेश्वर नहीं है, अंधकार की तराई का वो परमेश्वर नहीं है। आगे बाइबल बोलती है, इस कारण मैं उस बड़ी भीड़ को तेरे हाथ में कर दूंगा, तब तुम्हें ज्ञात हो जाएगा कि मैं यहोवा हूं। अब ध्यान दीजिए उनतीसवें पद में, और वे सात दिन तक, कितने दिन तक, अंडरलाइन करिएगा इसे, सात दिन तक आमने सामने डे, डेरे डाले पड़े रहे। तब सातवें दिन युद्ध छिड़ गया और एक दिन में इसराइलियों ने एक लाख अरामी प्यादों को प्यादों को मार डाला। अब देखिए परमेश्वर का वचन हमको बताता है कि चाहे मैं घोर अंधकार से भरी हुई तराई में होकर के चलूं, परमेश्वर पिता पहाड़ बस के परमेश्वर नहीं है, वो तराई के भी परमेश्वर हैं। जब आप अपने जीवन के ऊंचे से ऊंचे स्थानों में आप रहते हैं, आप अपने पहाड़ी मूवमेंट में, अपने लाइफ के माउंटेन मूवमेंट्स में जब आप रहते हैं कि आपको बड़ी सफलता मिली है, बिजनेस में सक्सेस मिला है, अच्छी जॉब मिल गई, अच्छी लाइफ पार्टनर मिल गई, ये आपके टॉप मूवमेंट्स हैं आपके जीवन के। पर आपके जीवन का निचला स्थान कौन सा है? जब आप कभी निराश हैं, आप दुखी हैं, जब आप टूट से गए हैं, आपके पास कोई नहीं है आपका सहारा देने वाला, जब आप ऐसे मूवमेंट से होकर के गुजरते हैं, वैली मूवमेंट जिसे हम बोलते हैं, तराई का जो समय रहता है, परमेश्वर पिता ने बोला कि तब तुम जान लोगे, जब मैं निचली भूमि में तुम्हारे अरामियों को तुम्हारे हाथ में कर दूंगा, तुम जान लोगे कि मैं यहोवा हूँ। मतलब परमेश्वर बोल रहे हैं कि उस तराई में भी, उस निचले स्थान में भी, उस अंधकार की जगह में भी मैं तेरे साथ हूँ और तुझे किसी प्रकार की हानि नहीं होगी, क्योंकि मैं तेरा हाथ थाम करके तेरे साथ खड़ा हूँ। पिछले संडे को मैंने आपके साथ इस चीज़ को शेयर किया था, यदि आपको याद आ रहा होगा तो, कि परमेश्वर ने कहा, जो बातें परमेश्वर ने हमारे साथ बांटी है वो ये है कि इस अंत के समय में परमेश्वर इतिहास को दोहरा रहे हैं। मैंने इस शब्द को कहा था, आपको याद आ रहा होगा, गॉड इज रिपीटिंग हिस्ट्री। परमेश्वर पिता इतिहास को वापस दोहरा रहे हैं। अब आप बोलोगे अर्पित कैसे? मैं आपको बाइबल से इसे बताता हूँ। जब यहोशू इसराइलियों को लीड कर रहा था, इसराइलियों की अगुवाई कर रहा था, कहाँ ले जाने के लिए? वायदे के देश में। उस वायदे के देश में प्रवेश करने के जाने के लिए उनके सामने में एक रुकावट थी। वो रुकावट क्या थी? यरीहो। यरीहो की शहरपनाह, द वॉल्स ऑफ जेरिको। और वो जो यरीहो की जो शहरपनाह थी वो एक बहुत बड़ी रुकावट थी उनके सामने में, वो एक बहुत बड़ी रुकावट थी उनके सामने में। तो बाइबल मेरे और आपको बताती है कि वो जो रुकावट थी उसको परमेश्वर ने कैसे इसराइलियों के हाथ में दिया। बाइबल हमको बताती है कि परमेश्वर ने यहोशू को बोला, परमेश्वर ने यहोशू को बोला कि तुम छह दिन तक, शब्द इस नंबर को ध्यान दीजिएगा, छह दिन तक तुम एक बार शहरपनाह का चक्कर लगाना और सातवें दिन सात बार चक्कर लगाना। दो बार आया है नंबर सेवन, सातवें दिन सात बार चक्कर लगाना और सातवें दिन जब वो सात बार चक्कर लगाए तो बाइबल हमको बताती है कि यरीहो यहोशू और इसराइलियों के हाथ में आ गया। नंबर सेवन, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे बाइबल क्या बता रही है हमको? यहाँ पे बाइबल बताती है, परमेश्वर का वचन बताता है कि सात दिन तक, कितने दिन तक? सात दिन तक इसराइली और अरामी आमने सामने डेरे डाले पड़े रहे। और कितने दिन को? सातवें दिन को, सातवें दिन को इसराइलियों ने हमला किया या युद्ध छिड़ गया और एक ही दिन में एक लाख प्यादों को इसराइलियों ने मार लिया। और आगे बाइबल बताती कि सत्ताईस हजार प्या-, प्यादों के ऊपर दीवार गिर गई, जिसके कारण उनकी मृत्यु हो गई। तो ध्यान दीजिए कि सातवें दिन में सीधे शब्दों में कि ये इसराइलियों ने जीत को पा लिया। छह दिन तक लड़ाई हुई यरीहो में, सातवें दिन यरीहो उनके हाथ में आ गया। छह दिन तक ये डेरे डाले पड़े रहे, सातवें दिन में युद्ध छिड़ा, सातवें दिन में इन्होंने अराम के ऊपर जीत पा ली। आप देखिए परमेश्वर कैसे इतिहास को दोहरा रहे हैं। आज से पचपन साल पहले, आज से पचपन साल पहले 1967 में, उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ सड़सठ में जब इज़राइल 1948 में 15 मई 1948 को इज़राइल आज़ादी को प्राप्त किया, और जब इज़राइल आज़ाद हुआ उस वक्त इसराइल के पास यरूशलेम नहीं था, यरूशलेम इसराइलियों के कब्ज़े में नहीं था। तो ध्यान दीजिएगा 1967 में सिक्स डे वॉर हुआ। इसे आप पढ़ेंगे, आप गूगल में सर्च करेंगे सिक्स डे वॉर, आपको पूरा हिस्ट्री पढ़ने को मिलेगा, इतिहास वहाँ पे। वहाँ पे इतिहास हमको बताता है कि इसराइल अकेले था, इज़राइल अकेले था और चारों तरफ अरब की सेना से वो घिरा हुआ था। इस तरफ में, आ, जॉर्डन था, सऊदी अरेबिया था, आ, वेस्ट के तरफ में इजिप्ट था, ऊपर में नॉर्थ के तरफ में सीरिया था जिसे हम बाइबल में आराम पढ़ते हैं, सीरिया था, लेबनान था। ये सारे अरबी देश एक हो गए थे इज़राइल को मारने के लिए, इज़राइल से लड़ने के लिए। अब ध्यान दीजिएगा कि छः दिन तक लड़ाई चली, इज़राइल अकेला था, इज़राइल अकेला था और ये पूरे अरब देश जो थे ये इज़राइल के विरुद्ध में थे। यहाँ पे अभी हम क्या पढ़ रहे हैं, पहला राजा बीसवें अध्याय में आराम का राजा अपने साथ बत्तीस राजा को अपने तरफ कर लिया था और बत्तीस राजा मिल करके इज़राइल के ऊपर जो अकेला था उसके ऊपर हमला किए। 1967 में, आज से 55 साल पहले, हाल फिलहाल की बात है, क्योंकि बाइबल 2000 साल पहले के हम हिस्ट्री को देख रहे हैं, पर 1967 की जो हिस्ट्री है ये 55 साल पहले की बात है। तो 55 साल पहले यरूशलेम इसराइलियों के पास नहीं था। पूरा अरब देश, Saudi Arabia, Jordan, Syria, Lebanon, Egypt, ये सारे देश इज़राइल के ऊपर चढ़ाई किए। इज़राइल अकेला था, पर परमेश्वर इज़राइल के साथ था। छह दिन तक लड़ाई चली, आप हिस्ट्री में पढ़िएगा। सातवें दिन इज़राइल ने जीत को प्राप्त किया और यरूशलेम इज़राइल के हाथ में आ गया। और यरूशलेम इज़राइल का इटरनल कैपिटल है, अनंत काल की राजधानी है इज़राइल की, इज़राइल की राजधानी यरूशलेम। तो 1967 में, उन्नीस सौ छियासठ में, सड़सठ में, उन्नीस सौ सड़सठ में छः दिन का युद्ध हुआ। सातवें दिन इज़राइल ने जीत को प्राप्त किया और यरूशलेम उनके हाथ में आ गया। परमेश्वर इतिहास को दोहरा रहे हैं। हम बाइबल में हमने इस हिस्ट्री को देखा, छः दिन तक यरीहो के लिए लड़ाई चली, सातवें दिन यरीहो इसराइलियों के हाथ में आ गया। यहाँ पे आप देख रहे हैं अहाब राजा के समय में कि छः दिन तक वो डेरे डाले रहे, सातवें दिन लड़ाई छिड़ी, युद्ध छिड़ा और एक ही दिन में, सातवें दिन में उन्होंने जीत को पा लिया। गॉड इज रिपीटिंग हिस्ट्री। और आज मैं और आप हम कौन से दिन में हैं? हम सप्ताह के पहले दिन में हैं, द फर्स्ट डे। और आज से जब हम अपने दिन को शुरू करते हैं, सात दिन तक हम जाते हैं और फिर हम पहले दिन में प्रवेश करते हैं। We start from the rest. हम विश्राम के स्थान से हम हर एक चीज़ों को हम शुरू करते हैं। तो यहाँ से आपको क्लियर हो रहा, आप इस चीज़ को देख पा रहे हैं परमेश्वर के वचन से कि आराम की सेना कहाँ हमला करी? तराई में। क्योंकि उनको लगता था कि तराई में ये लोग अकेले हैं, इनके साथ कोई नहीं है। पर परमेश्वर ने बोला कि तुम जाओ, मैं तुम्हारे साथ हूँ तराई में और मैं तुम्हें बड़ी जीत दिलाऊंगा। तो दाऊद ने इस बात को पाया और जब परमेश्वर ने मुझे इन दोनों वचनों को दिखाया, उत्पत्ति चौदह और पहला राजा बीस, इट ब्लो माई माइंड, ये मेरे दिमाग को घुमा दिया कि क्या अद्भुत बातें परमेश्वर इस प्रकाशन को हमारे लिए रखे हैं। तो बाइबल हमको बताती है कि अहाब राजा ने बड़ी जीत उस दिन प्राप्त किया। कहाँ पे? तराई में, निचली भूमि में, निचली जगहों पर। अब आ जाइए भजन संहिता 23 में। मैं थोड़ा सा समय आज लेना चाहूँगा क्योंकि मैं चाह रहा हूँ कि ये विषय को हम कंप्लीट कर लें। पाँच दस मिनट का समय मैं ज़्यादा लूँगा। एंड आई बिलीव कि आप आशीषित हो रहे हैं, आप बोर नहीं हो रहे हैं। फिर उसके बाद हम आज के इस वचन को हम क्लोज करेंगे। दो पद बचे हुए हैं भजन संहिता 23 के, हम इसे क्लोज कर लेंगे आ, उन, उन प्रकाशनों को देख करके, उन वचनों को देख करके। तो दाऊद वहाँ पे बोलता है कि चाहे मैं घोर अंधकार से भरी हुई तराई में होकर के चलूँगा, मैं हानि से ना डरूंगा क्योंकि तू मेरे साथ है। बिकॉज आई बिलीव कि दाऊद इन सारी चीज़ों को आत्मा में विटनेस कर चुका था। दाऊद अब्राहम के समय में नहीं था, उसने इस प्रकाशन को आत्मा में पाया। दाऊद अहाब राजा के समय में नहीं था क्योंकि दाऊद की उस वक्त मृत्यु हो चुकी थी। सो आई बिलीव कि दाऊद इन, इन सारी चीज़ों को, दाऊद यहाँ तक कि यहोशू के समय में भी दाऊद नहीं था। सो आई बिलीव कि दाऊद के ऊपर परमेश्वर की आत्मा वास करती थी। तो आत्मा में इन प्रकाशनों को दाऊद ने पाया और दाऊद ने भजन संहिता 23 में लिखा। आगे दाऊद बोलता है, तेरे सोटे और तेरी लाठी से मुझे शांति मिलती है। सोटा क्यों? सोटा हमको करेक्ट करने के लिए। कई बार हमको करेक्शन की ज़रूरत पड़ती है। इब्रानियों में आप पढ़ेंगे तो परमेश्वर का वचन कहता है कि परमेश्वर जिससे प्रेम करता है उसे ताड़ना, उसे उसे डांटता है और जिसे पुत्र बना लेता है उस पर छड़ी भी चलाता है। तो सोटा जो है वो हमारे लिए है, हमको करेक्ट करने के लिए। अब ये मत सोचिएगा कि सोटे से मारने का मतलब है कि आपके हाथ पैर टूट जाएंगे। नहीं, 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 सोटा हमको सुधारने के लिए है। परमेश्वर सोटे का प्रयोग करते हैं कई बार वचन के द्वारा, कई बार किसी लोगों के द्वारा, कई बार आपके माता-पिता के द्वारा। जो कई बातों को वो बोलते हैं वो एक करेक्शन के रूप में होती जो आपके जीवन में सुधार को लाती है। तो हमेशा इन छोटी-छोटी चीज़ों को जब आपको कोई बोलता है तो आपको बुरा लगता है कई बार, और आप विचार करते हैं अरे वो मेरे को बोला, मेरे को ख़राब लगा। ये वो एक सोटा हो सकता है जिसे आपको समझना है, जो आपके सुधार के लिए है। पर ध्यान में रखिएगा कि वो किस सोर्स से आ रहा है। यदि वो गलत जगह से आ रहा है, उदाहरण के लिए गलत जगह मतलब, अ, शराब पी करके दो लोग लड़ाई कर रहे हैं और दो लोगों के बीच में आप जा करके वहाँ पे आप भी लड़ाई कर रहे हो, तो पुलिस वाले आपको डांट रहे हैं, ये गलत जगह है, ये वो सोटा नहीं है। सोटा वो होता है कि जब आप प्रभु में आगे बढ़ रहे हो और परमेश्वर का कोई दास आपको बोलता है कि ये तुम्हारे जीवन में आप ऐसा कर रहे हो, यहाँ पे आपको करेक्शन, सुधार लाने की ज़रूरत है, ये एक सोटा हो सकता है। तो इन चीज़ों को आप ध्यान में रखिएगा। लाठी जो होती है, लाठी परमेश्वर का वचन हमको बताता है ये उन भेड़ियों को हमारे जीवन से दूर करने के लिए है जो हमारे हानि पहुंचाने के लिए आते हैं। पिछले संडे मैंने आपके साथ इस बात को शेयर किया था, आपको याद आ रहा होगा कि हम भेड़ हैं। भेड़ का मतलब होता है बहुत नादान, बहुत इनोसेंट। हमें किसी भी, जो एक शब्द आता है हम हिंदी में बोलते हैं, किसी भी दुनियादारी की हमें परख नहीं है या पहचान नहीं है।
हम बहुत नादान हैं। नादान का मतलब कि कोई भी आकर के हमको मार लेगा, हानि पहुंचा लेगा। तो इस चीज़ को याद रखिएगा कि हम नादान हैं, हम भेड़ हैं, हम कमज़ोर हैं, पर इस चीज़ को ना भूलिए कि हमारा एक चरवाहा है। वो चरवाहा हमारे क्रूस में अपने जीवन को बलिदान दिया है। वो चरवाहा जब हमारे लिए इतनी बुरी क्रूस की मार को सह सकता है, हमें अनंत जीवन देने के लिए, हमें परमेश्वर के पास पहुंचाने के लिए, तो क्या वो चरवाहा अपनी भेड़ों को ऐसे ही नाश होने दे देगा? नहीं। और स्पेशली जब आप दाऊद के जीवन से देखोगे, दाऊद अपने आप को पोर्ट्रे कर रहा था आ, शाऊल के सामने। उसने बोला मैं अपनी भेड़ों को शेर और भालू के मुंह से वापस लाता हूँ, और जब वो शेर भालू मेरे ऊपर हमला करते हैं मैं उन्हें फाड़ देता हूँ। थिंक ऑफ दिस, थिंक, विचार करिए। दाऊद एक ऐसा चरवाहा था कि यदि तुम, यदि जो दुष्ट लोग हैं, जो बुरे लोग हैं, जो प्रभु की भेड़ों के ऊपर अटैक कर रहे हैं, दाऊद इस बात को बोला मैं उन्हें फाड़ देता था। जस्ट सत्रह साल का लड़का, क्या स्पिरिट थी, क्या आत्मा थी दाऊद में। दाऊद हमेशा मुझे इंप्रेस करता है प्रभु में। तो यहाँ पे प्रभु यही इस चीज़ को बोल रहे हैं कि तेरे सोटे और तेरी लाठी, सोटा हमारे लिए है, लाठी उन लोगों के लिए है जो हमको हानि पहुंचाने के लिए आते हैं, और वो लाठी को प्रभु उन लोगों के लिए प्रयोग करते हैं। तेरे सोटे और तेरी लाठी से मुझे शांति मिलती है। प्रभु तू मुझे प्रोटेक्ट करता है, मुझे रेस्ट देता है। और आगे बाइबल क्या बोलती है, तूने मेरे सताने वालों के सामने मेरे लिए मेज बिछाया है। अब ध्यान दीजिएगा, जल्दी से आ जाइए उत्पत्ति चौदहवें अध्याय में, जो प्रकाशन को हम मनन कर रहे थे। अब्राहम कहाँ पर था? घोर अंधकार से भरी हुई तराई में था। और अब्राहम के सामने में कौन था? उसका सताने वाला सदोम का राजा बेरा, जो कि दुष्ट का बेटा था, वो उसके सामने में था। दाऊद क्या बोलता है, तू मेरे सताने वालों के सामने में, जो मुझे परेशान कर रहे हैं उनके सामने में ही तू मेरे लिए मेज बिछाता है। अब ध्यान दीजिएगा कि उस घोर अंधकार से भरी हुई तराई में बेरा की जो आ, राजा की जो तराई थी, उस राजा की तराई में जब मलकीसेदेक आया, जो कि प्रभु यीशु मसीह है, वो क्या लेकर के आया था? रोटी और दाखरस। रोटी और दाखरस क्या है? प्रभु यीशु मसीह की देह और लहू का तत्व है। द लॉर्ड्स सपर, परमेश्वर की मेज, प्रभु भोज। तो जब उसके सताने वाले, अब्राहम के सताने वाले उसके सामने में थे, सदोम का राजा उसके सामने में था, प्रभु यीशु मसीह वहां पे आए। उस अंधकार की तराई में प्रभु उसके साथ थे, और प्रभु यीशु मसीह उसके सताने वालों के सामने में यीशु ने उसके लिए मेज बिछाया। क्योंकि अब्राहम चार राजा को हरा करके आया था, वो थक चुका था, उसकी बॉडी डिहाइड्रेट हो चुकी थी, क्योंकि लड़ाई लड़ना आसान बात नहीं है। आज, आज मॉडर्न समय में तो हर एक चीज़ें मॉडर्न हो गई, मिसाइल्स के द्वारा, एयरक्राफ्ट के द्वारा। उस समय में नहीं, उस समय में हैंड टू हैंड लड़ाई लड़ी जाती थी। आपको बहुत स्टेमिना, बहुत हिम्मत की ज़रूरत पड़ती थी। तो उस वक्त में अब्राहम थक चुका था, डिहाइड्रेट हो चुका था। तो बाइबल हमको बताती है कि पर प्रभु यीशु मसीह उसके सताने वालों के सामने में मेज बिछाए, और उस मेज में अब्राहम जब उस रोटी और दाखरस को ग्रहण किया, उसने दशवांश चढ़ाया और उसके द्वारा वो आशीषित हुआ, उसके द्वारा वो ब्लेस्ड हुआ, उसके द्वारा अब्राहम धन्य हुआ। बाइबल मेरे और आपको बताती, जब आप पढ़ोगे पहला कुरिन्थियों उसके ग्यारहवें अध्याय में कि जब भी हम प्रभु की मेज के पास आते हैं, हम प्रभु यीशु मसीह की मृत्यु का प्रचार करते हैं जब तक वह हमको लेने के लिए ना आ जाए। तो जब तक प्रभु यीशु मसीह हमको लेने के लिए नहीं आ जाते हैं, हम उस विक्ट्री को प्रोक्लेम करते हैं, हम उस मृत्यु को प्रचार करते हैं कि यीशु ने क्रूस पर हमको हर एक चीज़ों के ऊपर यीशु ने हमको जयवंत कर दिया है, हमको प्रभु यीशु मसीह ने सफलता का जीवन दिया है, अनंत जीवन प्रभु ने हमको दिया है। और यीशु ने क्या बोला, जब जब तुम ऐसा करते हो मेरे स्मरण में यही किया करना, मेरे स्मरण में। इस चीज़ को याद रखिए कि ये बाइबल बोलती है, यीशु मसीह ने इसे बोला। आप सुसमाचार में पढ़िए, यीशु ने कटोरा लेकर धन्यवाद कहा और कहा, यह लहू में मेरी नई वाचा है, जब जब ऐसा करते हो मेरे स्मरण में यही किया करो। पर आज बहुत जगहों पर, बहुत चर्चेस में आप देखोगे कि लोग पाप के प्रति जागरूक हैं। इवन बहुत से अगुवे हैं जो आज लोगों को पाप के प्रति जागरूक करते हैं कि तुम अपने पापों को अंगीकार करो तब तुम यहाँ मेज के पास आओ, यदि आपके जीवन में पाप है तो आप प्रभु भोज नहीं ले सकते, आपके जीवन में गलती है तो आप ये प्रभु भोज नहीं ले सकते। This is all nonsense. ये बाइबल नहीं बोलती है प्रिय भाई और बहनों। यदि आप अपने पाप को स्मरण कर रहे हो और आप बोल रहे हो कि मैं पहले अपने पापों को धो लूँ फिर मैं प्रभु की मेज में आऊँगा, तो यदि आप अपने पापों को धो लेते तो यीशु मसीह क्यों आते? विचार करिए। हम अपने पापों को नहीं धो सकते, इसीलिए प्रभु यीशु मसीह आए। और जब हम प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं, प्रेरितों के काम में लिखा हुआ है, विश्वास के द्वारा उनके मन शुद्ध हुए हैं। किसके द्वारा? विश्वास के द्वारा। तो जब आप विश्वास करते हो आपका मन शुद्ध हो जाता है उसी वक्त यीशु के लहू से। तब आप यीशु को स्मरण करिए कि प्रभु आपके लहू से मेरे पाप क्षमा हुए हैं, आपके मार खाने से मैं चंगा हुआ हूँ। और यीशु ने बोला मुझको स्मरण करना। पर आज बहुत से लोग हैं, बहुत सी कलीसिया है जहाँ पे पापों को स्मरण किया जाता है। पाप अंगीकार करो, पाप को स्मरण करो। जब आप पाप को अंगीकार कर रहे हो, पाप को स्मरण कर रहे हो, तो ये प्रभु भोज नहीं है। It's no longer holy communion, क्योंकि आप यीशु को स्मरण नहीं कर रहे हो। ये यीशु के स्मरण के लिए किया जाता है। यीशु ने बोला जब जब तुमको मुझे याद करना है तुम मेरी मेज के पास आओ, और जब मेरी मेज के पास आओगे तुम मेरी मृत्यु को प्रचार करोगे। जब तुम मेरी मृत्यु को प्रचार करोगे तुम हर एक चीज़ों के ऊपर जयवंत को तुम प्राप्त करोगे। एक छोटी सी टेस्टिमोनी मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ जल्दी से। एक बहन की टेस्टिमोनी आई कि वो एक नए, एक पुराने घर में वो रहती थी, पर वो एक नया घर खरीदी। जो घर बना, बना, बना हुआ घर था, उस घर में पहले कोई लोग रहते थे। तो उस घर में जब वो प्रवेश करी तो उस घर में दुष्टात-, दुष्टात्मा की कुछ शक्तियाँ कार्य करती थी। वो महसूस करती थी, अलग-अलग प्रकार की आवाज़ आती थी। तो वो एक प्रभु के दास से मिली जो कि बहुत अनॉइंटेड थे, बहुत अभिषिक्त दास थे। तो उस प्रभु के दास ने बोला कि मैं अभी दूसरे जगह पर हूँ, क्योंकि वो जो महिला थी वो अपना घर शिफ्ट कर ली थी। तो प्रभु के दास बोले कि अभी मैं बाहर हूँ, मैं आपके घर नहीं आ सकता, आप एक काम करिए कि आप प्रभु भोज अपने घर में लीजिए।
क्योंकि प्रभु भोज लेने से आप क्या कर रहे हो? आप यीशु की मृत्यु को आप प्रचार कर रहे हो। और वो उस स्त्री ने टेस्टिफाई किया, उस स्त्री ने गवाही दी कि जब मैं यीशु की मृत्यु को प्रचार की, जब मैं प्रभु भोज ली, जितनी दुष्ट आत्मा की शक्ति थी मेरे घर से निकल गई और मेरे घर में प्रभु की प्रेजेंस आई, प्रभु का वास हुआ और अब प्रभु की उपस्थिति में हम जीवन को जीते हैं। So it is proclaiming the Lord's death. तो दाऊद क्या बोल रहा है? तू मेरे सताने वालों के सामने में, उस महिला ने जिसने इस गवाही को दिया, उसके सताने वाले कौन थे? दुष्ट आत्मा जो उस घर में थे, उसके सामने में प्रभु ने मेज बिछाया और जब उस मेज में वो सहभागी हुई, बाइबल हमको बताती है कि उसने उस परेशानी से निजात पाया, छुटकारा पाया। तो जब भी आप प्रभु की मेज के पास आते हो, हमेशा याद रखिए, ये मैं बाइबल से प्रीच कर रहा हूँ, मैं अपने मन से किसी बातों को नहीं बोल रहा। आप सुसमाचार में देखिए, मत्ती, मरकुस, लूक, यूहन्ना में, आप पहला कुरिन्थियों ग्यारह में देखिए, यीशु मसीह ने बोला मेरे स्मरण में ऐसा किया करना। सो यीशु मसीह को स्मरण करिए, do this in the remembrance of the Lord. और आखिरी जो दो पद हमारे सामने हैं कि तू मेरे सताने वालों के सामने मेरे लिए मेज बिछाता है, तो अब्राहम के सामने में परमेश्वर ने मेज बिछाया और अब्राहम ने हर एक चीज़ों का दशवांश चढ़ाया पर प्रभु यीशु मसीह को। So this is the revelation. ये प्रकाशन को आप अपने जीवन में रिसीव करिए कि प्रभु आज आपको स्वस्थ और आशीषित देखना चाहते हैं। आगे दाऊद बोलता है कि तूने मेरे सिर पर तेल मला है, मेरा कटोरा उमड़ रहा है, निश्चय भलाई और करुणा जीवन भर मेरे साथ साथ बनी रहेंगी और मैं यहोवा के धाम में सर्वदा वास करूँगा। तेल मला है। जो भेड़ होती है, भेड़ के सिर में, सिर के ऊपर कई बार बहुत सी मक्खियाँ आती हैं और मक्खियाँ जब आती हैं तो भेड़ के पूरे बालों में उनके सिर में बैठ करके उसे डिस्टर्ब करती है। हर एक प्रकार की जो मक्खी, बड़ी बड़ी जो फ्लाई आती है, वो उसे आकर के डिस्टर्ब करती है, उसे परेशान करती है। तो चरवाहा क्या करता है, अपनी भेड़ों के सिर के ऊपर वो तेल मलता है। तेल मलने का दो अर्थ हमारे सामने आता है। पहला अर्थ कि वो जो तेल है वो पवित्र आत्मा का सिंबल है। आप बाइबल में इसे पढ़ेंगे आपको मिलेगा। तेल मलना मतलब पवित्र आत्मा का अभिषेक, और दूसरा तेल मतलब जो पवित्र आत्मा का जब अभिषेक आपके ऊपर आ गया तो आपके जीवन में हर एक अच्छे विचार आएंगे। बाइबल से एक छोटी सी बात मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि बाइबल में शैतान का एक नाम आया है, वो नाम है बाल जबूल। बाल जबूल, आपको मालूम है बाल जबूल का अर्थ क्या होता है? इब्रानी में आप देखेंगे तो आपको ये मिलेगा कि बाल जबूल का अर्थ होता है मक्खियों का राजा, द लॉर्ड ऑफ फ्लाइज, मक्खियों का प्रभु या मक्खियों का राजा। तो जब आपके जीवन में जितने भी गलत विचार जो आते हैं ना, सुसाइडल थॉट्स जो आते हैं कि मैं सुसाइड कर लूँ, अपने जीवन को ख़त्म कर लूँ, मैं ये गलत काम करूँ, ये पाप करूँ, ये गलत वीडियो देख लूँ, ये गंदी चीज़ कर लूँ, ये वो, ये आपकी ओर से नहीं है, न ये प्रभु की ओर से है। ये गंदे विचार वो शैतान की ओर से है जो मक्खियों का राजा है। तो इन मक्खियों को जो आपके जीवन में गलत विचार आ रहे हैं, गंदे विचार आ रहे हैं, गलत चीज़ों को करने के जो विचार आ रही है, ये शैतान डालता है। तो बाइबल में ये परमेश्वर का वचन है, इस प्रकाशन को रिसीव करिए कि परमेश्वर क्यों अपनी भेड़ों के ऊपर तेल मलते हैं, कि हर एक मक्खियों को दूर कर सकें, पहला चीज़, और दूसरा चीज़ कि जो तेल है ये पवित्र आत्मा के अभिषेक को दर्शाता है। तो उस मक्खी जब दूर हो गई है तो आप हमेशा परमेश्वर की आत्मा के चलाए आप चलो, क्योंकि रोमियो में बाइबल बोलती है आठवें अध्याय में कि जितने परमेश्वर की आत्मा के चलाए चलते हैं वे परमेश्वर के पुत्र हैं। तो प्र-, बाइबल बोलती तूने मेरे सिर पर तेल मला है, मतलब तूने अपने पवित्र आत्मा के अभिषेक से मुझे भर दिया है प्रभु, और अब मैं तेरी आत्मा के चलाए चलूंगा, क्योंकि तू मेरा पिता है, मैं तेरा बेटा हूं, मैं तेरी बेटी हूं प्रभु। हाउ ब्लेसेड वी आर, कितने धन्य हैं मैं और आप। और आखिरी पद, आखिरी पद में बाइबल बोलती है तूने मेरे सिर पर तेल मला है, मेरा कटोरा उमड़ रहा है। तो जब इन सारी एक से लेकर के चार पद की आशीष को आप पालोगे ना प्रभु के अनुग्रह, और इसमें आप देखिए कि भेड़ों का कोई काम नहीं है, मेरा और आपका यहाँ पे कोई काम नहीं है, पूरा काम प्रभु कर रहे हैं। यदि हम अपने जीवन में गलत डिसीजन भी ले लिए हैं तब भी प्रभु हमको बचा रहे हैं। उस अंधकार की तराई में मेज भी प्रभु बिछा रहे हैं, उस अंधकार की तराई से प्रभु मेरे और आपको बाहर निकाल रहे हैं। मेरा और आपका क्या काम है? मेरा और आपका काम है उसके महान प्रेम में विश्राम करना कि प्रभु मैं नहीं कर सकता, आप कर सकते हैं। मैं अपनी आंखें आपके ऊपर लगाता हूं, अपना विश्वास आपके ऊपर रखता हूं, आपकी योजनाओं पर मैं विश्राम करता हूं कि सही समय पे सही जगह पर आप अपने वायदे को आप पूरा करोगे। तो जब आप इन प्रभु के प्रेम में आप विश्राम करोगे, बाइबल मेरे और आपको बताती है कि आपका जो कटोरा है वो उमड़ने लगेगा। आपके जीवन को लोग देख करके बोलेंगे कि ये प्रभु की भेड़ है, ये प्रभु का जन है, ये प्रभु का बेटा, प्रभु की बेटी है। आपका जीवन एक लिविंग टेस्टिमोनी बन जाएगा, जीवित गवाही बन जाएगा और आप दूसरों के लिए आशीष का कारण बनोगे। और लास्ट पद बाइबल हमको बताती है कि निश्चय भलाई और करुणा जीवन भर मेरे साथ साथ बनी रहेंगी और मैं यहोवा के धाम में सर्वदा वास करूंगा। शायद, हो सकता है, नहीं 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 नहीं, बाइबल ऐसे नहीं बोलती कि शायद या हो सकता है। निश्चय, इब्रानी में लिखा हुआ है अखान, हंड्रेड परसेंट निश्चय, करुणा और भलाई जीवन भर मेरे साथ साथ बनी रहेंगी। और यहाँ पे बनी रहेंगी जो शब्द है, यहाँ पे एक इब्रानी शब्द आया, मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। ये इब्रानी शब्द बहुत कठोर शब्द है। ये क्या है आप जानना चाहते हैं? ये इब्रानी शब्द है रदाफ। रदाफ, रदाफ का मतलब होता है शिकार करना। यदि आप इसराइल में जाओगे और आप, आप इस बात को चर्चा करोगे कि मैं, अ, एक जानवर का मैंने शिकार किया, तो वहाँ पे इब्रानी में बोला जाएगा रदाफ, हंट डाउन करना, मार गिराना। तो इब्रानी में मार गिराना को बोला जाता है रदाफ, शिकार करना, हंट डाउन करना। तो यहाँ पे बाइबल बोलती है निश्चय भलाई और करुणा जीवन भर मेरे साथ साथ बनी रहेंगी। इसका मतलब है कि निश्चय जीवन भर परमेश्वर की भलाई और करुणा आपका शिकार करेगी, आपको हंट डाउन करेगी, आपको गि-, मार गिराएगी। मार गिराएगी का मतलब है कि कोई डाउट नहीं कि आपको परमेश्वर की कृपा नहीं मिलेगी, परमेश्वर का पक्ष नहीं मिलेगा। हंड्रेड परसेंट परमेश्वर की भलाई और करुणा मेरे और आपको हंट डाउन कर देगी, मेरे और आपको गिरा देगी। अप, मतलब परमेश्वर का अनुग्रह हमको गिरा देगा, उस अनुग्रह में हम लिपट जाएंगे, उस अनुग्रह में हम रैप्ड अप हो जाएंगे, कवर्ड अप हो जाएंगे। और लास्ट पर लास्ट लाइन बाइबल बोलती है, और मैं सर्वदा प्रभु के धाम में मैं वास करूंगा, वास करूंगा। ये छोटा सा आखिरी प्रकाशन है, फिर हमारा मैसेज आज का कंप्लीट हो चुका है। इस प्रकाशन को लेकर के जाइए। मैं परमेश्वर के धाम में सर्वदा वास करूंगा। वास करूंगा के लिए इब्रानी शब्द आया है, वो है यशाब, Y A S H A B, यशाब। यशाब का मतलब होता है बैठना या विश्राम करना। तो जब परमेश्वर की कृपा और भलाई हमको हमारे ऊपर अधिकाई से आएगी, ऐसा नहीं कि शायद आएगी या हो सकता है आएगी, नहीं, डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट आएगी। हम सर्वदा प्रभु के धाम में हम निवास करेंगे, हम रेस्ट करेंगे, हम विश्राम करेंगे। अब ध्यान दीजिए, भजन संहिता इक्यानवे, भजन संहिता इक्यानवे अध्याय को जब आप पढ़ोगे तो वो शुरू कैसे होता है? जो परम प्रधान के छाए हुए स्थान में बैठा रहे। बैठा रहे के लिए जो इब्रानी शब्द आया है, आप चेक करेंगे, वो इब्रानी शब्द है यशाब। यशाब, बिल्कुल सेम वही शब्द यशाब जो भजन संहिता तेईस के आखिरी पद में लिखा हुआ है कि मैं सर्वदा परमेश्वर के धाम में वास करूंगा, यशाब करूंगा। जब आप उस परमेश्वर के अनुग्रह में आप निर्भर होगे, आपको परमेश्वर की सुरक्षा अपने आप मिलेगी। इसलिए तो भजन संहिता इक्यानवे में बाइबल बोलती है, जो परम प्रधान के छाए हुए स्थान में बैठा रहेगा वो सर्वशक्तिमान की छाया में ठिकाना पाएगा। तो जब आप उस अनुग्रह पर निर्भर होगे, आप सचमुच में आप आशीषित होगे। परमेश्वर की सुरक्षा को, सुपरनैचुरल ब्लेसिंग्स को आप अपने जीवन में एक्सपीरियंस करोगे। तो भजन संहिता तेईस में याद रखिएगा कि चरवाहा पूरे कार्य को कर रहा है। प्रभु यीशु मसीह पहले कार्य को कर चुके हैं क्रूस पर, अभी भी वो कार्य कर रहे हैं। मेरे और आपके लिए अभी भी वो कार्य को कर रहे हैं, वो आराम नहीं कर रहे हैं, हमको रिप्रेजेंट कर रहे हैं पिता की दाहिनी ओर। प्रभु यीशु मसीह ऐसा अद्भुत मेरा चरवाहा है, ऐसा अद्भुत मेरा यीशु है, ऐसा अद्भुत मेरा मेरे प्रभु हैं, जिन पर मैं विश्वास करता हूँ, जिन पर मैं घमंड करता हूँ। तो मेरा और आपका काम क्या है? पूरे भजन संहिता तेईस में हमने देख लिया। हमारा काम है उस प्रेम में विश्राम करना, उसके अनुग्रह पर निर्भर होना और पूरी तरह से प्रभु यीशु मसीह पर ट्रस्ट करना। तो मैं विश्वास करता हूं कि इस भजन संहिता तेईस का जो प्रकाशन है, जो प्रभु ने मुझे दिया, ये रेवलेशन, इसके द्वारा सचमुच में आप बहुतायत से आप ब्लेस्ड हुए हैं, आप आशीषित हुए हैं। और मैं चाहूँगा कि आप में से जितने भाई बहन जो जूम मीटिंग से मुझे सुन रहे हैं और जितने भाई बहन जो यूट्यूब से आप मुझे सुन रहे हैं, आज आप बोल रहे हो कि अर्पित, मैं आज इस प्रभु को जान लिया हूँ, यीशु को मैं पहचान लिया हूँ और आज यीशु को मैं अपने जीवन में ग्रहण करना चाहता हूँ। आज उस अद्भुत चरवाहा के प्रेम में मैं विश्राम करना चाहता हूँ। मैं क्या करूँ? यीशु मसीह पर विश्वास कर। बाइबल बोलती है यीशु मसीह पर विश्वास कर तो तू और तेरा घराना उद्धार पाएगा। तो जितने भाई बहन यीशु को अपने जीवन में रिसीव करना चाहते हैं, मेरे पीछे आप छोटी सी प्रेयर करें, प्रभु को अपने जीवन में आप रिसीव करिए।
प्यारे पिता परमेश्वर, मैं आपको हृदय से धन्यवाद देता हूँ आपके महान प्रेम के लिए प्यारे पिता, कि आपने मुझसे प्रेम किए और ऐसा प्रेम किए कि आपने प्रभु यीशु मसीह को मेरे लिए दे दिए। मैं धन्यवाद देता हूँ अब्बा पिता कि यीशु मसीह जो मेरे चरवाहा है, मुझसे इतना प्रेम किए कि मेरे सारे पापों को अपनी देह पर लेकर के वो क्रूस में बलिदान हुए। वो मेरे पापों के लिए मारे गए और मेरे धर्मी ठहरने के लिए मृतकों के बंधन में से जी उठे बिना मेरे पापों के। मैं धन्यवाद देता हूँ अब्बा पिता और विश्वास करता हूँ कि यीशु मसीह जीवित हैं और आपकी दाहिनी ओर विराजमान है मेरे सदा के महायाजक के रूप में। आज की शाम अब्बा पिता, मैं पूरे मन से प्रभु यीशु मसीह पर मैं विश्वास करता हूँ और अपने मन से मैं विश्वास करते हुए अपने मुंह से अंगीकार करता हूँ कि यीशु मसीह मेरे प्रभु और मेरे उद्धार करता है आज से युगानुयुग के लिए। अब्बा पिता, मैं आपके महान प्रेम में विश्राम करता हूँ और आज मैं धन्यवाद देता हूँ कि मेरा एक अद्भुत चरवाहा है जिसका नाम है यीशु मसीह, जो हमेशा मेरे साथ है, मेरे हाथों को थाम करके खड़े हैं। चाहे मैं अंधकार की तराई में हूँ, वो मेरे साथ हैं और मेरे जीवन में वो अधिकाई से कार्य कर रहे हैं। प्रभु यीशु मसीह मेरे चरवाहा हैं आप। मैं आपके प्रेम में, आपकी योजनाओं पर, आपके अनुग्रह पर मैं पूरी तरह से निर्भर होता हूँ, पूरी तरह से विश्राम करता हूँ और अपनी सारी चिंता को, अपने सारे टेंशन्स और ट्रबल्स को मैं आपके छिदे हुए हाथों में देता हूँ प्रभु। अब से वो आपकी चिंता है, अब से मैं उनकी चिंता नहीं करूँगा, पर मैं विश्वास करता हूँ कि उन हर एक वायदे को जिसे आपने किया है इस वर्ष में और आने वाले महीनों में प्रभु आप उसे पूरा कर दिए हैं। और प्रभु मैं धन्यवाद देता हूँ कि आप अपनी महिमा को मेरे जीवन से प्रकट कर दिए हैं। मैं धन्यवाद देता हूँ और यही प्रार्थना करता हूँ कि मेरे जीवन से सदा आपके नाम की महिमा हो। मैं धन्यवाद देता हूँ प्यारे पिता आपके महान प्रेम के लिए, यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन, आमीन। यदि आपने ये प्रेयर की है, आप मसीह यीशु में नई सृष्टि हैं, सारी पुरानी बातें बीत चुकी और ये जो प्रेयर आपने की है, जो प्रभु ने जो वर्ड्स मेरे मुंह में डाले, जो वचन, जो प्रेयर के लिए प्रभु ने मेरे मुंह में डाले, प्रभु इसे पूरा करने वाले हैं। इसे मार्क कर लीजिए, जो प्रभु ने बोला है प्रभु इसे पूरा करेंगे। तो मैं चाहूँगा हम लास्ट प्रेयर लेंगे, फिर उसके बाद बहुत सी प्रेयर रिक्वेस्ट आ गई है, एक लास्ट प्रेयर लेंगे, फिर पर्सनल प्रेयर रिक्वेस्ट में हम जाएंगे। तो जितने भी, आ, बिलीवर्स जूम मीटिंग में जुड़े हुए हैं और यूट्यूब में, आप प्रभु की ब्लेसिंग को आप रिसीव करिए। प्यारे अब्बा पिता, मैं प्रभु यीशु मसीह के नाम से आपको धन्यवाद देता हूँ आपकी आशीष के लिए कि आज शाम अब्बा पिता आपने अपने अनुग्रह को हमारे लिए उंडेल दिए और वो अद्भुत प्रकाशन को जो प्रभु यीशु मसीह पुराने नियम में छिपे हुए हैं, आपने अपने पवित्र आत्मा की लीडिंग और गाइडेंस में आपने हमारे सामने प्रकट किए। मैं धन्यवाद देता हूँ पवित्र आत्मा की गाइडेंस के लिए कि आज हम यीशु मसीह को अनुग्रह में हम देख सके वचन में। प्यारे पिता, मैं प्रार्थना करता हूँ जितने भी लोग मेरी आवाज़ के अंदर में हैं जूम मीटिंग से और यूट्यूब से, प्यारे अब्बा पिता, मैं प्रभु यीशु मसीह के नाम से आपकी ब्लेसिंग्स को उनके जीवन में, उनके परिवार में मैं प्रोनाउंस करता हूँ। अब्बा पिता, अब्बा पिता मेरी प्रार्थना है कि इन बिलीवर्स को यीशु मसीह के नाम से ब्लेस करिए कि ये पूरी तरह से चरवाहे के प्रेम में विश्राम करें। आपकी सुपर नेचुरल प्रोटेक्शन को अब्बा पिता ये एक्सपीरियंस करें आने वाले दिनों में। हमें नहीं पता अब्बा पिता कि कितने खतरे आने वाले हैं आने वाले दिनों में, पर हमको पता है कि आप अपने लोगों को, अपने विश्वासियों को आप प्रोटेक्ट करेंगे। तो प्रभु यीशु मसीह के नाम से परमेश्वर पिता आपके और आपके परिवार को हर एक कोविड नाइन्टीन के वायरस से, उसके नए स्ट्रेन से और जाने और अनजाने खतरों से यीशु मसीह के नाम से प्रोटेक्ट करें। परमेश्वर अपने मुख का प्रकाश आपके ऊपर चमकाएं, हमेशा अनुग्रहकारी रहें और यीशु मसीह के नाम से परमेश्वर पिता आपको अब्राहम की आशीष से आशीषित करते हुए यीशु मसीह की ज्ञान और पहचान में, ज्ञान और प्रकाशन में उस आत्मा से आपको भर दें कि आप हमेशा प्रभु यीशु मसीह के ज्ञान और पहचान में और यीशु के प्रकाशन में आप सदा आगे बढ़ते चले जाएं। यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन, आमीन। प्रभु आप सबको बहुत ऐत की आशीष देवें। God bless you all and shalom.